फैक्टर्स हैं यही होते हैं। रिकॉर्डिंग स्टार्ट हुई नहीं हुई? हुई ना? हाँ ठीक है। तो अगर हम देखें तो ये चार फैक्टर्स को हिसाब से देखते हुए, लेकिन एक चीज मैंने कल और बताई थी, और वो क्या बताई थी कि कभी भी याद रखना, कभी भी केवल एक फैक्टर से आंसर नहीं करना। जैसे कल हुआ था, कल क्या हमने एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट देखा था, आ, बोलो, हमने कल एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट देखा था कि साइज जो है वो साइज इंडियम और थेलियम में थेलियम का बड़ा, और इनफैक्ट ionization energy भी जो थी वो इंडियम और थेलियम में थेलियम की ज्यादा, जबकि हम यहाँ कह रहे हैं कि साइज और ionization energy इनवर्सली रिलेटेड है। तो ये चीज मैंने समझाई कि क्यों ऐसा हुआ। आप ये मत सोचो कि हमेशा जो साइज का ऑर्डर होगा वो ionization energy का ऑर्डर उल्टा हो जाएगा, ऐसा जरूरी नहीं है। तो हमने कहा क्योंकि थेलियम का जेड इफेक्टिव ज्यादा है इसीलिए उसकी ionization energy भी ज्यादा है, कल हमने समझा था। तो आज भी हम एग्जैक्टली यही समझ कहना चाह रहे हैं कि जो भी यहाँ पर फैक्टर्स हैं उन एक फैक्टर के हिसाब से कोई आंसर नहीं करना है। कल हमने पूरे पी ब्लॉक के सारे ऑर्डर्स कर लिए थे, आज डी ब्लॉक के ऑर्डर्स बस ये बचे हैं, दो चार मिनट में ये भी खत्म करते हैं। सबसे पहले अगेन जैसे कि मैंने एटॉमिक साइज में भी बोला था, हमें सबसे पहले क्या चाहिए होता है, वैल्यूज, ऑब्जर्वेशंस। ये होने के बाद में फिर एक्सप्लेनेशन आता है। जरा चेक करते हैं। पहले बताओ जनरल क्या होगा। जनरल अगर अपन लेफ्ट टू राइट जाएँगे, लेफ्ट टू राइट जाएँगे तो ionization energy बढ़नी चाहिए क्योंकि जेड इफेक्टिव बढ़ता है। पर याद करो जेड इफेक्टिव इंक्रीज कितने से होता है, इंक्रीज बाय 0.15। क्या इंक्रीज बहुत छोटी वैल्यू से होता है?
Yes sir.
और अगर बहुत छोटी वैल्यू से इंक्रीज हो रहा है तो जेड इफेक्टिव को अकेले को हमेशा फैक्टर बनाना गलत है। किसी और फैक्टर अगर वो चेंज हुआ तो उसको भी देखना बहुत ज्यादा जरूरी है और देखना भी चाहिए। अगर अपन यहाँ ध्यान से देखें तो स्कैंडियम से वैल्यू बढ़नी चाहिए 31 से 56 से 50। ये एक ऐसी वैल्यू है जो कि हम लोग एक्सप्लेन नहीं करते हैं, छोटा सा एक चेंज जरूर है, पर हम ये मान के चलते हैं कि ionization energy इंक्रीज है, 56 से ये 50 है, कम हुई है। लेकिन टाइटेनियम और वेनेडियम में हम ये चीज जज नहीं करते हैं, बिकॉज आपको याद हो तो मैंने बताया था ionization energy is the amount of energy required to eject the most loosely bounded electron from isolated gaseous atom. तो उसको आइसोलेट एटम बनाने के लिए, गैसियस एटम बनाने के लिए जो एनर्जीज लगती हैं उससे थोड़ा सा डिफरेंस आ जाता है। अदरवाइज टाइटेनियम और वेनेडियम को हम लोग कभी भी ऑर्डर का पार्ट नहीं मानते, ऐसे मानते हैं इंक्रीज हो रही है। तो मैंने यहाँ पर लिख भी दिया है ionization energy increases as expected. कहां तक आप देखिए 31, 56 मान लो छोड़ गया, 53, 717, देन 762, तो इस जगह तक यानी कि स्कैंडियम से आयरन ट्रीट कि ये सब सही चल रहा है कि left to right ionization energy बढ़ रही है और इससे अच्छा कुछ हो ही नहीं सकता। हमारी सोच जैसा आंसर हो रहा है कि एज एक्सपेक्टेड ionization energy बढ़नी चाहिए थी और यहां पर भी ionization energy बढ़ रही है। क्या मेरी बात समझ में आ गई? अब पॉइंट आता है आयरन कोबाल्ट निकल। जल्दी से मुझे वरदायिनी बताएगी कि आयरन कोबाल्ट निकल में हमने साइज को पढ़ा था, उसी को बेस बनाते हुए, नहीं मतलब साइज को बेस मत बनाना, साइज के अंदर जो रीजनिंग दी थी उसी रीजनिंग को बेस बनाते हुए मुझे बताओ 762, 758 और 736 यानी कि ionization energy कम हो गई है, तो क्वेश्चन है कि क्यों कम हो गई है। जल्दी से वरदायिनी मुझे रीजन बताओ।
सर रीजन हो सकता है क्योंकि उसमें इलेक्ट्रॉनिक रिपल्शंस इंक्रीज हो रही हैं तो आईने साइज इंक्रीज होगा मतलब साइज कांस्टेंट रहता है क्योंकि Z
नहीं, साइज वर्ड बोलो ही मत, क्योंकि साइज बोलते ही, साइज बोलते ही आ, मतलब तुम्हारी मतलब टंग पकड़ ली जाएगी कि गड़बड़ कर दिया, जैसे कल अपन ने गड़बड़ कर दी थी। साइज मत बोल वापस।
okay sir. Sir electronic repulsions increase होते हैं तो जेड इफेक्टिव डिक्रीज होता है और ionization energy भी डिक्रीज होती है।
हम्म, ऐसे करते हैं, देखो मेरी बात सुनो, ऐसे बोलो कि जब अपन इनकी बात करते हैं क्रोमियम से एमएन की, तो क्रोम, चलो ये बात नहीं, आयरन कोबाल्ट निकल की बात करते हैं। आयरन कोबाल्ट निकल में तो ऐसी कंडीशन में दो फैक्टर्स हैं, जेड इफेक्टिव जो है वो स्लेटर रूल के हिसाब से बढ़ेगा, लेकिन इलेक्ट्रॉन पेयरिंग भी बढ़ेगी, इलेक्ट्रॉन पेयरिंग बढ़ी, इलेक्ट्रॉन रिपल्शन बढ़ा और उसके कारण ionization energy घट गई, ऐसा बोलते हैं।
Okay sir.
ठीक है, आगे चलते हैं। उसके बाद निकल से कॉपर से जिंक 36 से 45 से 906, क्या ionization energy बढ़नी चाहिए और बढ़ गई। तो पॉइंट ये है कि अगर मुझे कभी भी बोला जाए डी ब्लॉक की ionization energy, तो मैंने कहा स्कैंडियम से चालू करो और पूरा का पूरा आयरन तक बढ़ाओ, फिर उसके बाद घटाओ कहां तक, निकिल तक घटाओ, और फिर से बढ़ा दो कहां तक, जिंक तक बढ़ा दो। तो इसलिए अब कभी भी हमसे एग्जाम में पूछा जाएगा डी ब्लॉक की ionization energy, तो ये बहुत इजी हो गया। क्यों? आप सबसे पहले क्या बोलो, ionization energy इंक्रीज, फिर बोलो बस इतने से आयरन कोबाल्ट निकिल में डिक्रीज, बाकी वापस इंक्रीज। क्या मेरी बात समझ में आ गई? तो याद रखना बड़ा आसान हो गया।
Yes sir. Sir but हमने टाइटेनियम, वेनेडियम और आ, उसको क्यों नहीं कंसिडर किया?
टाइटेनियम और वेनेडियम बस इसी जगह पर एक छोटा सा ग्लिच है कि 56 से 50 हो गया, लेकिन ये सब एक्सपेरिमेंटल कंडीशन पर भी डिपेंड करता है, क्योंकि देखो साइज जो है ना वो तो हमने कैलकुलेट करा इंटरन्यूक्लियर डिस्टेंस से, ठीक है ना, और मैंने कहा था बहुत सारे चीजों का एवरेज ले लिया, तो फिर भी वो आ, मतलब एक्सपेक्टेड जैसा आंसर आ जाता है। लेकिन ionization energy एक प्रोसेस है, एक प्रोसेस है, बाकायदा करा के देखना पड़ता है, एनर्जी देनी पड़ती है, इलेक्ट्रॉन इजेक्ट होता है। अब ऐसी कंडीशन में जो प्रोसेस करा रहे हैं उसकी कंडीशन समझो कि किसी मेटल है हमारे पास, सॉलिड मेटल है, पहले हमें उसको हीट करके गर्म करके गैसियस स्टेट में लाना पड़ता है, और फिर उसको किसी पर्टिकुलर कह सकते हैं ट्यूब में, या अपन जैसे कैथोड रेज एक्सपेरिमेंट तुमने कभी नाम सुना होगा, इस तरह की ट्यूब में उसके ऊपर एनर्जी देकर इलेक्ट्रॉन को इजेक्ट कराना होता है। जब इलेक्ट्रॉन को इजेक्ट कराना होता है तो पोटेंशियल, आयनिक पोटेंशियल या फिर ionization potential कैलकुलेट हो जाता है। अब सोचो ना कि हर एक एलिमेंट का स्ट्रक्चर एक जैसा सा नहीं हो सकता ना, मतलब टाइटेनियम और वेनेडियम के मेटेलिक स्ट्रक्चर में भी तो डिफरेंस होगा।
नॉर्मली वो इतना ज्यादा मैटर नहीं करता, हमें यही एक वो चीज नजर आती है। जो मैंने कहा कि मेटेलिक स्ट्रक्चर के चेंज होने के कारण भी ionization energy चेंज होती है, बट वो हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं है क्योंकि हम उसको जज नहीं कर सकते इस लेवल पर।
Okay sir.
ठीक है, तो अब मैं आपको वापस से बोलता हूं, अगर आप जैसे एनसीईआरटी देखो और कहीं पे ग्राफ बना हुआ देखो, आप इसी तरह की चीज देखोगे कि स्कैंडियम से आयरन वो क्या मान रहा है कि बढ़ ही रहा है, जबकि हल्का सा बीच में हल्का सा एक वेव आ गई, हल्का सा नीचे गया फिर ऊपर चला गया। बात समझ में आ रही है? बट स्टिल मैं क्या कह रहा हूं कि मानो कि वो क्या कर रहा है, इंक्रीज कर रहा है।
Okay sir.
ठीक है, यहां तक बात समझ में आ गई। अब कुछ और बताने जा रहा हूं, कुछ और क्या बताने जा रहा हूं, क्रोमियम से एमएन, क्रोमियम से जो एमएन में जा रहे हैं, क्या वहां नहीं देख रहे हो ionization energy एब्रप्टली बहुत ज्यादा इंक्रीज हो गई।
Yes.
इंक्रीज होनी थी एज एक्सपेक्टेड, ठीक बात है, लेकिन कुछ ज्यादा इंक्रीज हो गई। देखो 653 से सीधी लगभग 200 वैल्यूज बढ़ गई, 100 मतलब कुछ और वैल्यू मान लो 717 तक पहुंच गई, बहुत तेजी से बढ़ गई। एग्जैक्टली ऐसे ही देखो, जब अपन कॉपर से जिंक पे जा रहे हैं तो 745 से अचानक इंक्रीज होके 906 हो गई।
Yes sir.
तो ये जो दोनों इंक्रीज हैं, ये वाला और ये वाला, ये जो दोनों इंक्रीज हैं, क्या ये बहुत हाई इंक्रीमेंट है?
Yes sir, hi.
गुर शब्द, गुर शब्द, तेरे को मैं हिंट देता हूं, इनके इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन को देख और कोशिश कर एक्सप्लेन हो जाए, क्रोमियम से एमएन और कॉपर से जिंक एक्सप्लेन हो जाए। बोल बेटा।
यानी कि आयनाइज इसका एक्सप्लेन करना, यानी कि इनका जैसे कि जिंक का ऐसे कंप्लीट वो कम्प्लीटली फिल्ड है इसका एस ऑर्बिटल और इसका क्यू का तो हाफ फिल्ड है, तो ये ज़्यादा स्टेबल हो जाएगा।
चारों स्टेबल हो जाएंगे।
ये जिंक ज़्यादा स्टेबल हो जाएगा क्योंकि वो कम्प्लीटली फिल्ड है।
स्टेबल कब हो जाएगा? इलेक्ट्रॉन निकालने के बाद में।
हाँ सर, उसको एक- अगर इलेक्ट्रॉन दे आ, अगर उसको इलेक्ट्रॉन अगर हम जिंक से निकाल देंगे निकाल देंगे तो स्टेबल हो जाएगा, इलेक्ट्रॉन डोनेट कर देंगे इसको।
तो अगर इलेक्ट्रॉन निकाल देंगे और वो स्टेबल हो जाएगा तो बल्कि इजीली इलेक्ट्रॉन निकाल देना चाहिए था, तो फिर तो ionization energy कम लगनी चाहिए थी। यहां हम कह रहे हैं जिंक की बहुत हाई है, यानी कि वो चाहता ही नहीं इलेक्ट्रॉन लूज करना। वो चाहता ही नहीं कि वो इलेक्ट्रॉन लूज कर दे। सोचो और बताओ।
तो सर क्योंकि जिंक का फील्डिंग इफेक्ट बहुत फील्डिंग स्क्रीनिंग इफेक्ट बहुत ज़्यादा होता है।
देखो मैं फिर आपको समझाने की कोशिश करता हूं। क्रोमियम से इलेक्ट्रॉन निकाल रहे हैं, क्रोमियम का कॉन्फ़िगरेशन ये रहा। एमएन में से निकाल रहे हैं, उसका ये कॉन्फ़िगरेशन है। ये खुद बहुत स्टेबल है, तो ये इलेक्ट्रॉन निकालने देगा नहीं। निकालने के बाद की स्टेबिलिटी नहीं है, ये स्टेबल है तो ये निकालने नहीं देगा। जेड इफेक्टिव कहां से आ गया बीच में?
हाँ नहीं देख
मैं कह रहा हूं इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन देखो, तुम जेड इफेक्टिव देख रहे हो। कॉपर से जिंक की बात करते हैं, कॉपर से जिंक की बात करते हैं तो कॉपर देगा जो भी देगा, इलेक्ट्रॉन निकालने में ताकत लगानी पड़ेगी, निकाल देगा। लेकिन जिंक का स्टेबल है अभी, तो जिंक बोलेगा मैं नहीं निकालने दूंगा,
ना, ना डालने दूंगा, डालने भी नहीं देंगे सर।
एडमेंट है वो, मैं इलेक्ट्रॉन निकालने नहीं दूंगा। तो एमएन और जिंक की हाई ionization energy का कारण क्या है? क्वेश्चन ऐसे ही आएगा, the high ionization energy value of Mn and zinc is due to, तो रीजन क्या लिखना पड़ेगा, their stable electronic configuration. Mn और जिंक का स्टेबल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होता है, ये होता है D5S2, ये होता है D10S2, एंड देयरफॉर इनकी ionization energy की वैल्यू ज्यादा होती है। This is something which is very important. The ionization energy of Mn and zinc is very high. Why? Because of stable electronic configuration.
Electronic कॉन्फ़िगरेशन ये आंसर देना,
क्या
आंसर देना ना,
क्या बोल रहा है?
ये ये आंसर देना है कि ये अगर स्टेबल है due to stable electronic configuration.
हाँ यही तो बोल रहा हूं मैं, ये आंसर देना है।
जी सर।
और मैंने भी होमवर्क चेक किया जो तुमने भेजा गुरशब्द, तुमने टोटल मुझे पांच पेज भेजे, जिसमें से एक पेज को दो बार भेजा है, फिर दूसरे पेज को भी दो बार भेजा है। होमवर्क तुमने किया नहीं है। टोटल 49 क्वेश्चंस थे,
सर इतने क्वेश्चन थे आपने जितने करवाए थे क्लास में उतने कराए थे।
49 क्वेश्चन है तुम्हारे जो तुमने मुझे फोटोज भेजी है पांच पेपर में।
तो आपने जितने क्वेश्चन क्लास में कराए थे उतने ही आपका वो कर दिए मैंने।
मैं आपसे क्या बोल रहा हूं, मैंने क्लास में 49 करवाए थे ना, आपने नोट्स निकाल ली क्या?
अच्छा
नोट्स मिल गए आपको जो मैंने पीडीएफ भेजी है?
सर।
देखिए आपने नोट्स
ऐसा भी देख,
अभी देखी, कल नहीं देखी?
तो दूसरा काम कर रहा था ना, फिजिक्स का भी होमवर्क मिला, मैथ का होमवर्क मिला था, तो उसके लिए बिजी हो गया।
तुम क्लासेस से कब फ्री होते हो? दो बजे?
तो दो बजे से चार बजे कल मैथ की क्लास थी ना, फिर क्लासेस है।
अच्छा चलो ठीक है। मैंने कल तुम्हें कहा था मुझे फोन करने की, करा तुमने?
तो मम्मी आपने मम्मी से फोन कर दिया था ना आपने कल?
क्या?
वहाँ से फोन कर दिया था ना आपने कल?
वो तो मैंने किया था फोन रात को, वो भी शाम को जब मैं इंस्टीट्यूट पहुँचा था वहाँ पर। तुमने तो फोन कराया ही नहीं ना तुमने किया। चलो यहाँ तक सबको समझ में आ गया कि नहीं आ गया?
यस आ गया।
ठीक, आगे चलते हैं। अगला है दैट इज Electron Affinity. ये Electron Affinity क्या है, बड़ा ही मस्त टॉपिक है, इसको समझने की कोशिश करते हैं। ध्यान से समझने की कोशिश करेंगे। अगला जो टॉपिक है उसका नाम है Electron Affinity. Electron Affinity क्या चीज है पहले इस बात को समझते हैं। अगर मैं इसका लिटरल मीनिंग देखूँ, लिटरेचर में अगर मैं इसका मीनिंग देखूँ कि इस वर्ड का मतलब क्या है, एफिनिटी वर्ड का मतलब होता है प्यार, और Electron Affinity मतलब वर्ड का मतलब हो गया इलेक्ट्रॉन के लिए प्यार, इलेक्ट्रॉन के लिए प्यार, इलेक्ट्रॉन के लिए प्यार, ये इस बात का मतलब हो गया। सिंपल सी बात है, Electron Affinity का मतलब हो गया इलेक्ट्रॉन के लिए प्यार, पर्टिकुलर कोई इलेक्ट्रॉन है उसके लिए प्यार, that is electron affinity. The point is कि अगर हमने अगर हमने किसी एटम के बारे में इमेजिन करते हैं अपन कि कोई पर्टिकुलर एटम है, ये न्यूक्लियस और ये अपन मान लेते हैं उसके एनर्जी लेवल्स हैं या इलेक्ट्रॉन का क्लाउड्स हैं जो कि यहाँ पर हैं, और this is a particular orbital जहाँ पर हम कह सकते हैं वैलेंस इलेक्ट्रॉन रहता है। ठीक है, हम्म, हेलो।
ओके, यहाँ पर अगर अपन ध्यान से देखें तो मैंने एक कहा कि एक एटम है जिसको अपने खुद के पर्सनल इलेक्ट्रॉन से अटैचमेंट है। ऑफ कोर्स हर एक एटम के इलेक्ट्रॉन्स उसके पास रहते हैं। हम ये कह रहे हैं कि ये जो न्यूक्लियस है ये आउटर मोस्ट इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ अट्रैक्ट करके रखता है। जैसे एक इमेजिनेशन करो कि अर्थ की बात अगर अपन करें तो हम लोग सब अर्थ की तरफ अट्रैक्टेड हैं ड्यू टू ग्रेविटेशनल फोर्स। पर आपने सुना होगा कि जैसे ही एटमॉस्फेयर के बाहर कोई भी फॉरेन बॉडी, चाहे वो किसी स्पेसशिप का कोई टुकड़ा हो या कोई मेटेरॉइड हो या कोई भी स्पेस से कोई भी चीज अगर एटमॉस्फेयर की तरफ आती है तो अर्थ उसको भी खींच लेती है। क्या ये बात समझ में आ रही है? एग्जैक्टली मैं ये कहता हूँ कि अगर कोई इलेक्ट्रॉन बाहर से घूमता हुआ जा रहा था, जा रहा था, हम ये कह रहे हैं कि न्यूक्लियस जो है वो इस इलेक्ट्रॉन को अट्रैक्ट कर रहा है। इसका मतलब ये बिल्कुल भी नहीं है कि इलेक्ट्रॉन का अट्रैक्शन केवल इतनी जगह तक है, इस न्यूक्लियस का अट्रैक्शन इतनी जगह तक है। क्या वो इसके आगे काफी दूर तक चीजों को अट्रैक्ट कर सकता है? क्योंकि न्यूक्लियर अट्रैक्शन तो है ही। तो जो सराउंडिंग का इलेक्ट्रॉन है अगर वो निकलकर जा रहा है तो क्या ये न्यूक्लियस उसको भी अपनी तरफ अट्रैक्ट करने की कोशिश करेगा?
Yes sir.
तो इस अट्रैक्शन को हम लोग कहते हैं Electron Affinity, यानी कि इलेक्ट्रॉन के लिए प्यार। ये कौन सा इलेक्ट्रॉन है? सराउंडिंग इलेक्ट्रॉन है, उसके लिए प्यार। याद रखना वर्ड मैंने क्या बोला, सराउंडिंग इलेक्ट्रॉन, क्योंकि खुद के इलेक्ट्रॉन के लिए प्यार तो है ही, उसको तो जेड इफेक्टिव कहते हैं हम लोग, ठीक है ना, इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज कहते हैं, वो कोई दिक्कत ही नहीं है। बात यह आ रही है कि सराउंडिंग के इलेक्ट्रॉन जो बाहर से जा रहा है उसके लिए attraction forces, of course that is known as electron affinity. हर एक बात बहुत इंपॉर्टेंट है, आगे सुनना। मैंने कहा मेरे पास कोई एक ए एटम है, इलेक्ट्रॉन उसके पास से गया, इलेक्ट्रॉन को उसने प्यार किया, उसको इलेक्ट्रॉन चाहिए, दैट्स इंपॉर्टेंट। मैंने कहा एक और एटम है बी, इलेक्ट्रॉन उसकी तरफ अट्रैक्ट भी होगा, उसको भी इलेक्ट्रॉन ने अट्रैक्ट किया। मैंने आपसे पूछा कि ए और बी दोनों में से कौन से एटम को इलेक्ट्रॉन से ज्यादा प्यार है? एक जनरल पब्लिक की तरह मुझे जवाब दो कि एटम ए और बी में से इलेक्ट्रॉन से प्यार ज्यादा किसको है, कैसे जवाब दोगे? Please answer.
सर दोनों एटम्स में कोई फर्क है?
ऑफ कोर्स ए और बी बोला तो डिफरेंस होना चाहिए,
सर वो तो डिपेंड करेगा ना उसके साइज एंड बाकी सारी प्रॉपर्टीज पे।
पर तो मैंने बता भी दिया, मैंने बता भी दिया कि एक एटम छोटा है, एक एटम बड़ा है, एक का जेड इफेक्टिव ज्यादा है, एक का जेड इफेक्टिव कम है, और तुमने इस चक्कर में इमेजिनरी बता दिया कि चलो इसको सर ज्यादा लग रहा है, इसको ज्यादा प्यार होना चाहिए। मैं तुमसे पूछ रहा हूँ कि इसको भी इलेक्ट्रॉन से प्यार है, इस बी एटम को भी इलेक्ट्रॉन से प्यार है, किसको ज्यादा प्यार है और कितना ज्यादा प्यार है, क्या बता सकते हो? कितना कैलकुलेट कैसे करोगे? इस बात को मैं समझाने की कोशिश करता हूँ कि इलेक्ट्रॉन के लिए एफिनिटी, दैट इज जब हम प्यार की बात करते हैं, कांट बी कैलकुलेटेड। प्यार को नापने की कोई मशीन बनी नहीं है, कभी बनी है? इमेजिन करो एक पर्टिकुलर, एक जैसे मेरी डॉटर है, उसको कोई टॉय पसंद है, मेरा जो सन है उसको भी कोई टॉय पसंद है, दोनों उस टॉय के लिए लड़ते हैं। मैं क्या कहूँगा, दोनों को ये टॉय अच्छा लगता है, मैं बता सकता हूँ क्या कितना अच्छा लगता है? क्या मेरे पास कोई मशीन है, क्या दुनिया में भी किसी के पास मशीन है जो कि इस एफिनिटी या प्यार को मेजर कर सके? यहाँ पर वर्ड कैन नॉट बी कैलकुलेटेड की जगह वर्ड अगर अपन और सुंदर वर्ड लिखें तो कैन नॉट बी मेजर्ड।
Can not be measured, measure नहीं किया जा सकता। क्या ये बात सही है या नहीं है?
Yes sir.
अब मैं फिर से उसी बात पर आता हूँ कि ये आप भी समझ गए कि हर एक एटम को सराउंडिंग इलेक्ट्रॉन से अट्रैक्शन होगा, उसी को Electron Affinity कहेंगे। एटम ए और एटम बी दोनों को इलेक्ट्रॉन से आ, कह सकते हैं प्यार है, एफिनिटी है, लेकिन किसको ज्यादा है और कितना ज्यादा है ये चीज मेजर करना मुश्किल है। तो अब दिमाग आगे चला कि साइंटिस्ट क्या करेगा। साइंटिस्ट ये सोचेगा कि अगर एटम ए को भी इलेक्ट्रॉन से प्यार है और एटम बी को भी इलेक्ट्रॉन से प्यार है, एक काम करते हैं, इलेक्ट्रॉन दे देते हैं, इसको बना देते हैं ए माइनस और इसको बना देते हैं बी माइनस। सुनना ध्यान से, अगर इसको ए माइनस और बी माइनस बना दे, जैसे कि ये एक पेन है, सुनना ध्यान से, ये पेन है, मैंने इसको छोड़ दिया, ये नीचे गिर गया, गिर गया नीचे। ये क्यों गिरा? क्यों? क्योंकि अर्थ इसको अपनी तरफ अट्रैक्ट कर रही है ड्यू टू ग्रेविटेशन। जब मैंने इसको छोड़ा और ये नीचे गिर गया तो क्या ये हाइट पे था, और जब ये नीचे आया तो ये पोटेंशियल एनर्जी इसकी कुछ यहाँ पर थी, जब ये नीचे आया तो पोटेंशियल एनर्जी डिक्रीज हो गई, तो क्या एनर्जी रिलीज होगी?
Yes sir.
Of course higher energy से लोअर एनर्जी पे आया तो एनर्जी क्या होगी? रिलीज। चीज लेस स्टेबल से मोर स्टेबल की तरफ आएगी तो एनर्जी क्या होगी?
रिलीज.
मैं यही चीज कहना चाहता हूँ कि ए एटम ने जब इलेक्ट्रॉन ले लिया और आपके हिसाब से क्योंकि उसको इलेक्ट्रॉन चाहिए था, उसको इलेक्ट्रॉन से प्यार था, और जब उसने इलेक्ट्रॉन ले लिया तो क्या वो खुश हुआ? उसको अच्छा लगा। तो ऐसी कंडीशन के अंदर क्या वो एनर्जी वन मान लेते हैं रिलीज करेगा?
Yes sir.
एनर्जी वन क्या करेगा वो? रिलीज। वैसे बी एटम भी इलेक्ट्रॉन पाकर खुश हुआ और उसने खुशी रिलीज कर दी, एनर्जी टू मान लेते हैं। हम यहाँ पर इन दोनों एनर्जी को कंपेयर कर लेंगे कि एनर्जी वन ज्यादा या एनर्जी टू ज्यादा। अगर एनर्जी वन ज्यादा तो क्या कहेंगे? ए को इलेक्ट्रॉन से ज्यादा प्यार था, वो ज्यादा खुश हुआ, ज्यादा एनर्जी रिलीज कर दी। एटम बी को इलेक्ट्रॉन से कम प्यार था रिलेटिवली कंपैरिजन में, इसलिए उसने कम एनर्जी लूज करी। क्या ये बात समझ में आ रही है या नहीं आ रही है?
Yes sir.
I am trying to say कि electron affinity is just the affinity which can not be measured, so हमें प्रोसेस कराना पड़ता है। क्या आपको दिख रहा है ये प्रोसेस है?
Yes sir.
Affinity is not the process. मुझे कोई चीज अच्छी लगती है, मैं कह दूँ कि मुझे तो पर्टिकुलर, लेट से, uh, कोई भी ऑब्जेक्ट या कोई भी इंसान, मुझे पर्टिकुलर वो हीरो बड़ा अच्छा लगता है, दैट डज नॉट मीन कि मुझे वो मिल जाएगा।
या मुझे वो पर्टिकुलर ऑब्जेक्ट है, वो मुझे पर्टिकुलर कार बहुत अच्छी लगती है, या पर्टिकुलर कोई मॉन्यूमेंट बहुत अच्छा लगता है, इसका मतलब ये नहीं है कि मुझे वो मिल जाएगा। तो ए को भी इलेक्ट्रॉन से प्यार है, बी को भी इलेक्ट्रॉन से प्यार है, प्यार को मेजर नहीं कर सकते, तो अगर मेजरमेंट करना है तो क्या करो, ये प्रोसेस करा के देख लो। तो affinity is not the process, process क्या है उसको कहते हैं electron gain enthalpy. क्या कहते हैं उसको? याद करो, इलेक्ट्रॉन नाम पढ़ो उसको, इलेक्ट्रॉन गेन। यहां पे वर्ड मैंने क्या लिखा, पढ़ना, इलेक्ट्रॉन गेन, यानी कि इलेक्ट्रॉन को गेन किया और जो एनर्जी रिलीज हुई उसको वर्ड बोलेंगे एंथैल्पी। क्या मैंने डे वन पर आपको ये वर्ड सिखाया था बेटा? एंथैल्पी वर्ड का मतलब क्या होता है? कल ionization energy में सिखा रहा था। जो भी एनर्जी उसी को एंथैल्पी बोलते हैं, लेकिन स्टैंडर्ड कंडीशन में।
Yes.
तो ये जो एनर्जी रिलीज हुई है इसको क्या बोलेंगे? एंथैल्पी। मैं फिर से पूरी बात समझाता हूं। Electron affinity is just the affinity for the electron, and if we we need to calculate the value, तो हम क्या करेंगे, इलेक्ट्रॉन दे के देख लेंगे। जब इलेक्ट्रॉन देंगे ऐसी कंडीशन में जो एनर्जी रिलीज होगी, जब इलेक्ट्रॉन वो एटम एक्सेप्ट करेगा और जो एनर्जी रिलीज होगी उस रिलीज एनर्जी से मेजर कर सकते हैं कि किसको ज्यादा प्यार था। जिसको ज्यादा प्यार था वो एनर्जी रिलीज ज्यादा करेगा। एम आई क्लियर?
Yes sir.
क्या मेरी बात समझ में आ रही है या नहीं आ रही है?
Yes sir, आ रही है।
गुरशब्द बेटा आज बोल नहीं रहा है, बोल बच्चा।
कि जितना ज़्यादा इलेक्ट्रॉन पास आता जाएगा तो एनर्जी ज़्यादा रिलीज होगी, फिर वो इलेक्ट्रॉन गेन यानी एंथैल्पी है कि वो स्पेसिफिक वे में एनर्जी रिलीज करने का, इसलिए इसका नाम electron gain enthalpy दे जाता है।
क्लियर है, बिल्कुल सिंपल सी बात है। एटम को इलेक्ट्रॉन से प्यार है, ये क्लियर है। एटम जब इलेक्ट्रॉन लेगा तो एनर्जी रिलीज करेगा, तो उस रिलीज एनर्जी को electron gain enthalpy. क्यों जरूरत पड़ी इन दो टर्म्स की? Electron Affinity वर्ड है, फिर electron gain enthalpy जरूरत क्यों पड़ी? Because affinity is just a tendency, एक इच्छा है, पर इच्छा कैलकुलेट कैसे करूं, किसकी ज्यादा है किसकी कम है और कितनी ज्यादा है। तो हमने प्रोसेस कराया, जो प्रोसेस है वो करने के बाद में जब एनर्जी रिलीज होगी उस रिलीज एनर्जी से जस्टिफाई कर पाएंगे इसको ज्यादा प्यार था और इतना ज्यादा प्यार था। क्या मेरी बात समझ में आ गई? ये चीज आपके सामने बोर्ड पर लिखी है, आप देख सकते हैं जो मैंने अभी आपको पढ़ाया। Electron affinity is the electron के लिए प्यार। हर एक एटम को खुद के इलेक्ट्रॉन के अलावा बाहर से जो इलेक्ट्रॉन जा रहा है उससे भी प्यार होता है। एटम वन और एटम टू दोनों ने इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट किया, इच्छा लेने की Electron Affinity, लेकिन प्रोसेस जब हमने कराया, दैट इज ए एटम और बी एटम दोनों को इलेक्ट्रॉन दिया, ए नेगेटिव बी नेगेटिव बना, तो जो एनर्जी रिलीज होगी that is known as electron gain enthalpy. क्या कहलाएगी? Electron gain enthalpy. और जितनी ज्यादा एनर्जी रिलीज होगी वो ही बताएगी कि प्यार कितना ज्यादा था। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? जितनी ज्यादा एनर्जी रिलीज होगी वो बताएगी कि प्यार ज्यादा था या कम था। बोलो मेरी बात समझ में आ रही है सभी बच्चों को या नहीं आ रही?
यस सर, आ रही है।
वरदायिनी, दो बातें थी आज तक तुमने पहले भी पढ़ी थी। क्या पढ़ी थी? कि Electron Affinity करके एक वर्ड होता है, electron gain enthalpy करके एक वर्ड होता है। दोनों के बीच में एक रिलेशन समझ में आ गया कि why we have given two terms, electron affinity and electron gain enthalpy. बोलो,
यस सर, समझ आ गया।
ये प्रॉपरली समझ में आ गया। Electron affinity and electron gain enthalpy are the two terms.
Yes.
Electron affinity is just a tendency, but tendency cannot be measured. So we need another term that is known as electron gain enthalpy. Whenever there is a process, that is a atom को इलेक्ट्रॉन दिया तो जो एनर्जी रिलीज हुई that is known as electron gain enthalpy. क्या मेरी बात समझ में आ रही है या नहीं आ रही है?
यस सर, आ रही है।
आगे देखते हैं। मैंने डेफिनेशन लिख दी, electron affinity is just a tendency to attract an electron from surrounding. Surrounding के इलेक्ट्रॉन को अट्रैक्ट करने की tendency is known as electron affinity. Electron gain enthalpy, it is the amount of energy release when an atom is added to an isolated gaseous atom. Isolated gaseous atom में जब एक इलेक्ट्रॉन ऐड होगा तो एनर्जी जो रिलीज हुई है, वैसे एनर्जी रिलीज वर्ड की जगह एंथैल्पी चेंज बोलते हैं। एनर्जी चेंज, एनर्जी चेंज मतलब किसी एटम में एनर्जी रिलीज होगी, किसी एटम में हमें देनी पड़ेगी। कोई प्रोसेस एंडोथर्मिक होगा, कोई एक्सोथर्मिक होगा, तो जो अमाउंट होगा उस एनर्जी का वो कहलाएगा electron gain enthalpy. बोलो यहां तक बात समझ में आ गई? गुर शब्द जल्दी से मुझे इन दोनों डेफिनेशन को समझा दे, दोनों डेफिनेशन क्या है।
Electron gain enthalpy होता है कि अमाउंट होता है।
पहले Electron Affinity समझाओ,
हाँ सर, Electron Affinity होता है कि इलेक्ट्रॉन से प्यार। आपने कहा था कि जितना ज्यादा, यानी कि वी कैन नॉट मेजर, हम इसे मेजर नहीं कर सकते कितना इसका Electron Affinity, जितना ज्यादा एनर्जी रिलीज करेगा उसके Electron Affinity की ज्यादा हो जाएगी।
तो electron gain enthalpy क्या हुई?
ऐसे जितना ज्यादा इलेक्ट्रॉन गेन करेगा उसकी यानी
तो सुन लिया मैंने कि जितना इलेक्ट्रॉन, अ, अट्रैक्ट करने की टेंडेंसी होगी उतनी एनर्जी रिलीज कर रहा है, तो इलेक्ट्रॉन जितनी एनर्जी रिलीज करेगा उतनी एफिनिटी कहलाएगी। चलो समझ में आ गया। पर electron gain enthalpy है क्या?
सर गेन ऐसे कि इलेक्ट्रॉन को रिलीज करना जो स्पेसिफिक वे में स्पेसिफिक रिलीज करते हैं।
The amount of energy release, वो अमाउंट ऑफ एनर्जी जो कि रिलीज होगी जब एक इलेक्ट्रॉन एक एटम में अट्रैक्ट हो जाएगा, एक्सेप्ट हो जाएगा, तो जो अमाउंट ऑफ एनर्जी रिलीज होगी उसको क्या कहेंगे? Electron gain enthalpy. ठीक है, अब यहां से एक बहुत इंपॉर्टेंट टेबल आप लोगों के सामने आ रही है। मतलब, अ, मैं फिर कह रहा हूं कि ये टेबल की जो इंपॉर्टेंस है वो बहुत ज्यादा है, तो प्लीज मतलब इस टेबल पर बहुत ही, अ, ज्यादा गौर करना, इस टेबल को, अ, मतलब अवॉइड मत करना, ये टेबल बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है, जरा बोर्ड पर इस टेबल पर, अ, ध्यान दीजिए, मैं क्या सिखाना चाहता हूं इस टेबल से रिलेटेड। बोर्ड पे बहुत ध्यान से इस टेबल को देखने की कोशिश करेंगे।
देखो ये जो टेबल है, इस टेबल में हम लोग ये आ, समझ पा रहे हैं कि अभी दिख रही होगी,
यस सर, दिख रही है।
ठीक है, देखो बोर्ड पर जब भी आपको पूछा जाता है, याद है वरदायिनी आपने पढ़ा होगा तो वहाँ पर एक और टॉपिक आया होगा आप लोगों के सामने कि किसकी electron gain enthalpy पॉजिटिव, किसकी नेगेटिव, ऐसा कुछ टर्म आई होगी आपके सामने,
यस आई थी।
आई थी। ये टर्म बड़ी कंफ्यूजिंग है, लेकिन अब कंफ्यूजन थोड़ा कम होगा, जरा ध्यान से बोर्ड पर देखें। दुनिया के जितने भी एलिमेंट हैं, ऑलमोस्ट एवरी एलिमेंट को इलेक्ट्रॉन से प्यार है। Almost every element of the periodic table को इलेक्ट्रॉन से प्यार है। आप देख सकते हो बोर्ड पर, मैंने आपको अभी थोड़ी देर पहले एक चीज सिखाई है कि एक एटम अगर खुद के इलेक्ट्रॉन को अट्रैक्ट करेगा तो सराउंडिंग के इलेक्ट्रॉन को तो शर्तिया अट्रैक्ट करेगा, अगर वो कर रहा है तो वो भी करेगा। तो इसीलिए दुनिया के हर एटम को इलेक्ट्रॉन से प्यार है। सुनना ध्यान से। तो ऑलमोस्ट एवरी एलिमेंट को हर, मतलब हर एक एलिमेंट जो होगा दुनिया का, दुनिया का हर एक एटम इलेक्ट्रॉन से प्यार करेगा। मैंने क्या वर्ड बोला? प्यार है, ठीक है, दैट इज Electron Affinity, जो कि टेंडेंसी है, ठीक है। कितना है तो हमने प्रोसेस कराकर देख लिया, और अगर प्यार है तो एनर्जी रिलीज होनी चाहिए, तो एनर्जी रिलीज हो गई। यस या नो? एनर्जी रिलीज होती है तो साइन नेगेटिव होता है क्या?
यस सर।
यस सर, तो एनर्जी पॉजिटिव हो जाती है।
अगर एनर्जी रिलीज होती है तो साइन क्या नेगेटिव होता है? तो एनर्जी रिलीज हो रही है, एक्सोथर्मिक प्रोसेस है, नेगेटिव साइन लगा दिया। मैंने पूछा प्यार कितना है, तो तुमने क्या बोला सर जो एनर्जी रिलीज होगी वही प्यार है। तो मैंने बोला अगर Electron Affinity बोलो कितनी है, तो तुमने कहा एक्स। अरे मैंने कहा ये तो एनर्जी रिलीज है, बोलो इसी को प्यार मान लो, क्योंकि ज्यादा एनर्जी रिलीज तो ज्यादा प्यार। और प्यार है, this is a term which is positive, positive term है ना, होना पॉजिटिव टर्म है। तो मैंने जो समझा है उस बात को समझो कि अगर electron gain enthalpy नेगेटिव है तो Electron Affinity पॉजिटिव है विद द सेम वैल्यू।
आई बात समझ में? फिर से बोलता हूं, दुनिया का हर एक एलिमेंट को इलेक्ट्रॉन से प्यार है, ठीक है, कितना है प्रोसेस करा दिया। जब प्रोसेस कराया तो एनर्जी रिलीज हुई, मान लो 100 एनर्जी रिलीज हुई, तो मैंने कहा भैया इस एटम को इलेक्ट्रॉन से कितना प्यार है, बोला 100 प्यार है। आपने माइनस सौ तो नहीं बोला ना, एनर्जी रिलीज बोलना था, इसलिए माइनस साइन लगाया आपने। माइनस साइन क्यों लगाया? क्योंकि वो एक एनर्जी टर्म है, एनर्जी टर्म है मतलब एनर्जी रिलीज हो रही है। जब अपन किसी बैंक के अकाउंट के अंदर पैसे डालते हैं निकालते हैं तो कुछ वर्ड्स काम में लेते हैं, डेबिट क्रेडिट, ठीक है। तो जब वो वर्ड आता है माइनस और प्लस, ये समझा रहा है कि एनर्जी आई या गई, पर मैं बोलूं कितनी, तो माइनस प्लस की बात नहीं हो रही, बस वैल्यू बतानी है। तो यहां पर सिर्फ हम क्या बता रहे हैं, वैल्यू बता रहे हैं। मैं आपसे कह रहा हूं कि इलेक्ट्रॉन जब गेन होगा तो एनर्जी रिलीज होगी। अगर वो माइनस सौ लिखा मैंने, यानी कि सौ एनर्जी रिलीज हुई, इसका मतलब उसको प्यार भी कितना है, सौ प्यार है या पांच सौ प्यार है, जितना भी अपन ने एनर्जी रिलीज करी वही प्यार है। क्या मेरी बात समझ में आ रही है, नहीं आ रही है?
यस सर, आ रही है।
लेकिन कुछ एलिमेंट्स ऐसे हैं जैसे कि नोबल गैसेस, जैसे कि सेकेंड ए। सेकेंड ए कौन होता है गुरुशब्द बताओ बेटा,
Second group,
कौन सा
सेकंड ग्रुप,
सेकेंड ग्रुप कौन सा है, एलिमेंट्स बताओ।
N N G C A S R B A R A.
या हम देखें beryllium, magnesium, calcium, strontium, barium, that is alkaline earth metal. क्या उनका NS2 कॉन्फ़िगरेशन होता है? उनका कॉन्फ़िगरेशन क्या होता है?
Sir,
NS2 कॉन्फ़िगरेशन है। नोबल गैसेस का NP6 कॉन्फ़िगरेशन है। अरे है या नहीं है?
Yes sir.
sir.
और एक नाइट्रोजन ग्रुप नहीं बोला, नाइट्रोजन फैमिली नहीं बोली, सिर्फ nitrogen atom, that is, uh, NP3, या अपन ऐसा कह सकते हैं 2p3, ठीक है। इन एटम्स को हम, और इसके अलावा जैसे जिंक भी ले सकते हैं लेने को, क्योंकि जिंक को भी, uh, D10 कॉन्फ़िगरेशन है, मस्त फुलफिल्ड बैठा है वो। मैं इन एटम को बोला ले इलेक्ट्रॉन ले ले, सुनना मेरे एक्सप्रेशंस पर ध्यान देना। मैंने इन एटम को बोला, इनमें से किसी को भी, नोबल गैसेस हो जाए, चाहे अल्कलाइन अर्थ मेटल हो जाए, चाहे नाइट्रोजन एटम हो जाए, मैंने इनको बोला इलेक्ट्रॉन चाहिए, बोला नहीं चाहिए। जैसे इन्होंने बोला नहीं चाहिए, हमने क्या कहा, इलेक्ट्रॉन से प्यार नहीं है, बोला नहीं है। इनको इलेक्ट्रॉन नहीं चाहिए, इनको इलेक्ट्रॉन से प्यार नहीं है, तो हम बोलेंगे Electron Affinity जीरो। हमने क्या वर्ड बोला, Electron Affinity जीरो। एक्सप्रेशंस पे ध्यान देते चलना, Electron Affinity इज जीरो, उनको इलेक्ट्रॉन से प्यार नहीं है।
ठीक है, मैंने कहा नहीं ले ले यार, सुनो, मैंने कहा ले ले इलेक्ट्रॉन, बोला नहीं चाहिए।
तो
मैंने कहा ले ले इलेक्ट्रॉन, बोला नहीं चाहिए। कहा ले ले इलेक्ट्रॉन, बोला कहा ना नहीं चाहिए, उसको इलेक्ट्रॉन चाहिए ही नहीं। और मैं उसको बोल रहा हूँ ले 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 ले, नहीं मान रहा। मैंने उसको जबरदस्ती इलेक्ट्रॉन दे दिया। आई रिपीट द वर्ड जबरदस्ती। वर्ड जबरदस्ती का मतलब मैंने जबरदस्ती इलेक्ट्रॉन उसको दे दिया, एनर्जी लगाई और दे दिया इलेक्ट्रॉन। कई बार अटैची हम पैक करते हैं, घूमने जाते हैं, कपड़े वपड़े जमा चुके होते हैं, उसके बाद एक कपड़ा और याद आता है और वो भी रखना है। हम क्या करते हैं, वो कपड़ा रखते हैं और जबरदस्ती अटैची को बंद कर देते हैं। क्या हम दबाते हैं, प्रेशर लगाते हैं ये सोच के कि किसी तरह से बस ये बंद हो जाए, और उसमें कपड़ा फंसा ही देते हैं, किसी तरह से ठूस देते हैं उसमें कपड़ा। हाँ या ना? एग्जैक्टली सोचो कि वो इलेक्ट्रॉन उसको चाहिए था नहीं, हमने जबरदस्ती वो इलेक्ट्रॉन दे दिया। जबरदस्ती, that is positive Y. Positive Y का मतलब समझ रहे हो तुम लोग? हमने उसको 50 एनर्जी लगा दी, 60 एनर्जी लगा दी, 100 एनर्जी लगा दी, 500 एनर्जी लगा दी, कुछ एनर्जी लगाई और इलेक्ट्रॉन दिया। ये क्या एंडोथर्मिक प्रोसेस हो गया?
तो माइनस वाई क्यों आ गया यहाँ पे सर?
Yes sir.
जो मैं बोल रहा हूं सुनो ध्यान से। पॉजिटिव साइन है, माइनस कहां लिखा है? प्लस लिखा है बेटा, ये तो, ये तो प्लस ही लिखा है, तुम्हें वहां से माइनस दिख रहा है?
सर यहाँ पे सर, आपको सर यहाँ पे Electron Affinity टेंडेंसी में
तो अभी आना हो ना, मैं वहां पे पहुंचा थोड़ी हूं, मैं तो अभी यहां हूं, अभी चलेंगे वहां पर, अभी रुको। क्या ये पॉजिटिव साइन समझ में आ गया? क्योंकि एनर्जी खर्चा करनी पड़ी। तो हमने कहा, हमने कहा कि भाई तुमने एनर्जी खर्चा करी, क्यों करी? मैंने कहा उसको इलेक्ट्रॉन चाहिए नहीं था। तो क्या बोला? अच्छा मतलब इलेक्ट्रॉन से नफरत थी। मैंने कहा कह सकते हैं इलेक्ट्रॉन उसको नहीं चाहिए था और हमने जबरदस्ती इलेक्ट्रॉन दिया, तो कह सकते हैं नफरत थी। जिस तरह से प्यार को मेजर नहीं कर सकते थे, वैसे नफरत को भी मेजर नहीं कर सकते, कोई मशीन तो बनी नहीं है मेजर करने के लिए। तो क्या कहेंगे, जितनी ज्यादा ताकत लगानी पड़ी, जितनी ज्यादा एनर्जी देनी पड़ी, क्या वही नफरत है? जिस तरह से प्यार था जब हमने पॉजिटिव साइन दिया था, तो जब नफरत है तो नेगेटिव साइन दे देंगे।
तो नफरत तो नेगेटिव साइन क्या मतलब मतलब पॉजिटिव साइन।
बस प्यार है, इलेक्ट्रॉन लेने की इच्छा है, इच्छा होने को पॉजिटिव साइन और नहीं इच्छा होने को नेगेटिव साइन। अगर हमें यहां पे 100 एनर्जी देनी पड़ी इलेक्ट्रॉन को एंटर कराने के लिए, तो हम बोलेंगे नफरत भी 100 है। तो अब इमेजिन करना, क्या बोला मैंने, Electron Affinity 0 और Electron Affinity माइनस वाई, क्या सही है? तो हम कहेंगे Electron Affinity टेंडेंसी है, टेंडेंसी है नहीं तो 0 होंगे। लेकिन अगर मैंने वो प्रोसेस करवाया, तो हमें एनर्जी देकर कराना पड़ा तो नफरत है, तो नफरत कितनी है? माइनस वाई। अब सर इसकी एफिनिटी को जीरो बोलेंगे कि माइनस वाई, दोनों ही सही हैं। आपके एग्जाम में क्वेश्चन आता है which of the following has zero electron affinity, that means ये एलिमेंट्स ऐसे हैं नीचे वाले जिनको इलेक्ट्रॉन से प्यार नहीं है, तो इनकी electron affinity set to be zero, इनको इलेक्ट्रॉन से प्यार नहीं है। हम बोलेंगे वैल्यू बताओ, तो हम क्या करेंगे फिर ये माइनस वाई वाली वैल्यू बताएँगे कि ये है उसकी Electron Affinity, दैट इज नफरत। क्या बोलो, मेरी बात समझ में आ गई या नहीं आ गई?
यस सर, आ गई।
चलो अब जल्दी से मुझे पॉजिटिव नेगेटिव बताते जाना। Electron gain enthalpy बतानी है तुम्हारे को। मैं Electron Affinity की बात नहीं कर रहा हूं, मैं Electron gain enthalpy की बात कर रहा हूं। बताते जाना किसकी पॉजिटिव किसकी नेगेटिव, जल्दी से बताइए। Fluorine electron gain enthalpy,
Positive, so no negative.
यार ऐसे थोड़ी होता है, बजर दबा दिया फिर आपने पॉजिटिव को नेगेटिव कर दिया।
नेगेटिव होगा, नेगेटिव, क्योंकि सर वो किसी
Negative sir, negative.
दुनिया के ऑलमोस्ट हर एक एलिमेंट को इलेक्ट्रॉन से प्यार है, पहले इस बात को याद कर लो तो टेंशन खत्म हो जाएगी। क्लोरीन की एनर्जी रिलीज होगी या नहीं होगी?
होगी सर माइनस एक्स में क्या Electron Affinity भी होगी।
क्लोरीन
Negative.
नेगेटिव। बताइए सोडियम
Negative.
नेगेटिव। सोडियम को इलेक्ट्रॉन से प्यार है, याद रखना, क्योंकि हमें ऐसा लगता है नहीं सोडियम तो सर इलेक्ट्रॉन लूज करता है। अरे वो कंपाउंड बनाता है तब लूज करता है। अभी बात आ रही है एक एटम पड़ा है सोडियम, मैं उसको इलेक्ट्रॉन दूँगा तो वो भी, वो भी ले लेगा, उसको भी इलेक्ट्रॉन से प्यार है, सोडियम नेगेटिव बनाएगा। Potassium positive negative,
Negative.
Negative,
negative. Magnesium
positive,
Positive.
Positive, क्यों पॉजिटिव?
क्योंकि वो ग्रुप टू ए में।
सेकंड ग्रुप
सेकेंड ए का है। जल्दी से बताइए nitrogen atom,
Positive.
Nitrogen atom
Positive.
Positive, मैंने कहा ना नाइट्रोजन एटम को इलेक्ट्रॉन से प्यार नहीं है, पॉजिटिव। अगला बताइएगा, अगर मैंने आपसे पूछा phosphorus atom,
negative
Negative.
Phosphorus negative ही आएगी, क्यों आएगी? क्योंकि सिर्फ नाइट्रोजन एटम की बात कर रहा हूं, नाइट्रोजन फैमिली की बात नहीं कर रहा हूं। सर उसका भी तो पी थ्री है, वो रीजन अभी समझाता हूं। पर सारे एलिमेंट के लिए क्या वर्ड बोलोगे? नेगेटिव ही बोलोगे। नियॉन
Positive.
Positive, noble gas है सर वो।
पॉजिटिव, उसको भी इलेक्ट्रॉन से प्यार नहीं है। क्या बताओ ये वाली बात सभी को समझ में आ गई या नहीं आ गई?
आगे सर आपको
Yes sir, आ गई।
Electron gain enthalpy अगर आपको समझ में आती है कि कब आपको एक्सोथर्मिक प्रोसेस करना होगा, कब आपको एंडोथर्मिक प्रोसेस करना होगा, तो उसके बेसिस पे Electron Affinity को समझा दोगे आप। क्या समझ में आ गई या नहीं आ गई?
यस सर, आ गई।
लोग इसका फॉर्मूला लिखा देते हैं कि electron affinity is minus of electron gain enthalpy, पर इसका मतलब समझ में नहीं आता कि ऐसा क्यों करते हैं। तो वो मैंने आपको समझाया बिकॉज Electron Affinity सिर्फ एक टेंडेंसी है और electron gain enthalpy प्रोसेस है। इसके होते हैं साइन, कन्वेंशनली इसको साइन वाइज दिखाया जाएगा क्योंकि थर्मोडायनेमिक्स में साइन एनर्जी के दिए गए हैं। अब जो एनर्जी के साइन है उसके बेसिस पे Electron Affinity को समझाया गया है, इसीलिए उस टेंडेंसी को बताया गया है। क्या मेरी बात समझ में आ गई?
Yes sir.
क्या सभी बच्चों को प्रॉपरली क्लियर है या नहीं है?
Yes sir.
बोलो, कोई डाउट किसी बच्चे को? चलें आगे,
Yes sir.
कोई डाउट यहां तक समझ में आ गई बात? आगे चलते हैं। फैक्टर्स अफेक्टिंग Electron Affinity, कौन कौन से फैक्टर्स हैं जो कि Electron Affinity को, अ, अपन ऐसा कह सकते हैं कि, अ, Electron Affinity जिन पर डिपेंड करेगी। याद रखना मैंने हेडिंग डाली Electron Affinity, यानी कि हमें तो इलेक्ट्रॉन के लिए प्यार देखना है, इलेक्ट्रॉन के लिए प्यार ही देखना है। क्या बात समझ में आ रही है या नहीं आ रही है?
Yes sir.
इलेक्ट्रॉन के लिए हमें क्या देखना है? प्यार ही देखना है। ठीक है, चलो बताओ कैसे देखेंगे। एक एटम है, उसका साइज अगर छोटा है तो क्या अपन ऐसा कह सकते हैं कि एटम का अगर साइज छोटा है तो वो अपने इलेक्ट्रॉन को ज्यादा अट्रैक्ट कर रहा है, तो क्या बाहर वाले को भी ज्यादा अट्रैक्ट करेगा?
Yes sir.
तो साइज और Electron Affinity में क्या इनवर्स का रिलेशन हो गया? साइज छोटा तो अट्रैक्शन ज्यादा, साइज बड़ा तो अट्रैक्शन कम। सही है गलत?
Yes sir, सही है।
जेड इफेक्टिव, क्या जेड इफेक्टिव और Electron Affinity में डायरेक्ट का रिलेशन हो गया?
क्या सब बढ़ गए तो वो भी बढ़ गए।
जेड इफेक्टिव ज्यादा है इसका मतलब इलेक्ट्रॉन से प्यार ज्यादा है। तुमने एक चीज नोट करी कि मेरी एक आदत नहीं है, मैं ऐसा नहीं लिखता हूं Electron Affinity is inversely proportional to size या Electron Affinity is directly proportional to Z effective. कल मैंने ionization energy भी पढ़ाया था। तो इन सभी के अंदर मैं इस तरह के साइन नहीं लिखता हूं डायरेक्टली प्रोपोर्शनल और इनवर्सली प्रोपोर्शनल। क्यों? बिकॉज ये जो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल और इनवर्सली प्रोपोर्शनल होते हैं ना, ये फॉर्मूले होते हैं। इससे फीलिंग आती है कि साइज अगर डबल हो गया तो Electron Affinity हाफ हो जाएगी, जबकि ऐसा कुछ है ही नहीं। ये तो डिपेंडेंसी है।
कि इलेक्ट्रॉन जो साइज है अगर वो बड़ा है तो Electron Affinity कम है, पर प्रोपोर्शनल की साइन थोड़ी लगा सकते हो आप। ये तो मैथमेटिकल फंक्शन है, ये नहीं लगा सकते। डिपेंडेंसी बतानी है तो या तो मुँह से बोल के बता दो, ऐसे लिखकर बता दो, वर्ड्स में बोल लो, पर प्रोपोर्शनल वर्ड बोलना गलत हो जाता है ना, क्योंकि प्रोपोर्शनल एक फंक्शन है, एक ऐसा जिसका मतलब ये होता है कि जैसे यहाँ पर अगर साइज डबल हुआ तो Electron Affinity हाफ हो जाएगी, यहाँ जेड इफेक्टिव डबल हुआ तो Electron Affinity भी डबल हो जाएगी। कोई वैल्यू से नहीं डिफाइन कर सकते ना, मैं यूँ कहना चाह रहा हूँ। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? तो इसीलिए कहते हैं कि डिपेंड करता है, लेकिन प्रोपोर्शनल वर्ड लिखना मतलब, अ, एक्चुअली करेक्ट नहीं है। अगर कहीं लिखा है तो चला सकते हैं काम, पर लॉजिकली वो इनकरेक्ट। चलें आगे, आगे चलते हैं।
Yes sir.
इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन बताओ, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन के मामले में अपन को अभी पता लगा था, क्या पता लगा था? क्या NS2 configuration, NP3 configuration, NP6 configuration, ND5 configuration, ND10 configuration, ये वो कॉन्फ़िगरेशन है जो कि स्टेबल कॉन्फ़िगरेशन है। और अगर ये स्टेबल कॉन्फ़िगरेशन है मतलब इनको ना इलेक्ट्रॉन लूज करने की इच्छा है और ना ही इलेक्ट्रॉन लेने की इच्छा है। अरे हाँ या ना?
Yes sir.
तो ऐसे सिस्टम में Electron Affinity कम होगी, मैंने यहां लिखा है लेस, और कहीं कहीं ये जीरो भी होगी। बताओ कहां कहां जीरो थी Electron Affinity, किस किस को इलेक्ट्रॉन से प्यार नहीं था, जल्दी से बता दो।
Noble gases, group 2A and nitrogen.
Nitrogen atom, second is that is alkaline earth metal और नोबल गैसेस या जिंक भी कह सकते हैं एग्जांपल में, इनको इलेक्ट्रॉन से प्यार था ही नहीं, Electron Affinity इज जीरो। ऐसे कॉन्फ़िगरेशंस के लिए Electron Affinity कम है और एग्जांपल्स कुछ ऐसे भी हैं जिसके अंदर जीरो है। क्या ये बात समझ में आ रही है नहीं आ रही है?
Yes sir.
Yes sir.
एक और बात, कल भी मैंने ionization energy में बताया था कि किस ऑर्बिटल से इलेक्ट्रॉन रिमूव किया जा रहा है। आज मैं Electron Affinity में भी वो बता रहा हूं कि किस एटम में इलेक्ट्रॉन, किस ऑर्बिटल में इलेक्ट्रॉन ऐड किया जा रहा है। जरा देखो, type of orbital that is nature of orbital जिसमें इलेक्ट्रॉन ऐड करा जा रहा है। सोचो कि अगर एक एटम के अंदर ये ऑर्बिटल जिसमें इलेक्ट्रॉन ऐड हो रहा है, क्या ये एस हो या ये पी हो या ये डी हो या ये एफ हो, तो बताइए न्यूक्लियस सबसे ज्यादा इसको अट्रैक्ट कब करेगा, जब ये कहां ऐड होगा इलेक्ट्रॉन?
S में।
एस ऑर्बिटल में, क्योंकि एस ऑर्बिटल का न्यूक्लियस से प्यार ज्यादा ही है, न्यूक्लियस से अट्रैक्शन ज्यादा है। तो अगर ये इलेक्ट्रॉन एस ऑर्बिटल में आ रहा है तो ये एटम बोलेगा जल्दी से आ जा। पी खाली है, पी में आ रहा है, पी में जगह है, पी में ही ऊपर ही ऊपर पी बैठा है, तो पी में एंटर करेगा तो वो बोलेगा अरे बहुत ही अच्छा। लेकिन डी और एफ में इलेक्ट्रॉन लेने की टेंडेंसी उतनी ज्यादा नहीं होती है। क्या ये बात समझ में आ रही है या नहीं आ रही है?
Yes sir.
बात सबको क्लियर है? तो इलेक्ट्रॉन, जब क्योंकि जेड इफेक्टिव का ऑर्डर एस पी डी एफ था, वैसे Electron Affinity का भी ऑर्डर एस पी डी एफ हो जाएगा। क्या बोलो मेरी बात सभी को समझ में आई या नहीं आई?
यस सर, आ गई।
आगे चलते हैं। This is something very important. ये एक ऐसा फैक्टर है जो कि बहुत ज्यादा जरूरी है। इसके लिए कहानी सीखते हैं, कहानी सुनते हैं। जरा बोर्ड पर ध्यान से सुनना, एक कहानी को हम समझने की कोशिश करते हैं। क्या एक बार दो दोस्त थे, दोनों दोस्त आपस में बात कर रहे थे और क्या हालचाल बढ़िया ये और वो बातें चल रही थी। एक दोस्त ने दूसरे दोस्त को बोला, यार संडे है कल, क्या हालचाल तेरे, कल आ रहा है क्या, कल अपन बैठ के पार्टी वार्टी करते हैं। पहले दोस्त ने दूसरे दोस्त को कहा कि कल मेरे घर आ जा, अपन पार्टी वार्टी करते हैं, कल तो संडे है। तो दूसरे दोस्त ने कहा कि यार मैं नहीं आ रहा, मुझे कुछ बहुत इंपॉर्टेंट वर्क है यार, कल नहीं आ पाऊँगा। बोला नहीं यार थोड़ी देर निकाल लेना, आजा थोड़ी सी देर। पहले दोस्त ने कहा। दूसरे दोस्त ने कहा कि नहीं यार कल सच में इंपॉर्टेंट है, नहीं तो मैं पक-, क्यों मना करता, मैं तो आ जाता। तो पहला दोस्त कहता है यार देख तेरे को आना पड़ेगा, मेरी बड़ी इच्छा है, कल अपन बैठेंगे बातें बातें करेंगे, बड़े दिन हो गए बात बात नहीं करी। दूसरा दोस्त बोलता है यार माना तेरे को इच्छा है अपन बैठेंगे सब कुछ है, लेकिन, अ, मेरे को जरूरी काम है, मैं नहीं आ सकता। सारे एक्सप्रेशंस पे ध्यान देते चलना मेरे। पहला दोस्त बोला यार तेरे को तो आना पड़ेगा, देख अब मतलब मुझे इच्छा है कि तू आए। दूसरा दोस्त बोला यार नहीं यार नहीं आ पाऊँगा। पहला दोस्त अब थोड़ा सा एग्रेसिव हो रहा है। पहला दोस्त बोला यार देख ले तेरे को आना पड़ेगा, मैं कह रहा हूँ और तू मान नहीं रहा है मेरी बात। तो दूसरा दोस्त बोला यार मैं सच में आ जाता, नहीं आ पाऊँगा। पहले दोस्त कहे जा रहा है कहे जा रहा है, फिर उसने आपकी बार बहुत ज्यादा एग्रेसिव होके कहा देख ले यार अब तेरे को आना है तो आजा, और मतलब फिर ध्यान रखना, फिर ये दोस्ती मतलब देख ले। इतनी बात आ गई कि उसने दोस्ती पर आ गई बात। तो दूसरा दोस्त तो मतलब दो पाँच मिनट सोचा, फिर बोलता है चल ठीक है मैं मैनेज कर लूँगा और मैं चल कल दो बजे करीब आ जाऊँगा। अब ध्यान से सुनना स्टोरी। पहला दोस्त बोलता है अरे शिट ये तो मान गया। ये बड़ी सी वियर्ड सी लगी चीज, पर हाँ ऐसा है कि पहला दोस्त उसको बुलाना तो चाह रहा था कि तू आजा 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 आजा, लेकिन जैसे उसने हाँ भरी पहले दोस्त को लगा अरे तो सच में मान गया, अरे भाई उतना बुलाएगा तो आएगा ही आएगा। उसने, अ, कुछ कुछ जुगाड़ भी लगाया, फिर आने लगा। और पहले दोस्त को लगा यार ये तो सच में आ जाएगा, ये तो गड़बड़ हो जाएगी, मैं तो चाहता था कि ये ना आए, बस वो तो मैं कहने के लिए कह रहा था। अब पहला दोस्त दिमाग में बैठा यार सुबह हो गई, अब आएगा वो दो बजे, क्या करूँ क्या करूँ। तो उसके दिमाग में एक आइडिया आया पहले दोस्त के। उसने क्या किया, वो घर के बाहर गया, घर के बाहर एक ताला लगाया और घूम के आके पीछे खिड़की से आके अंदर आके बैठ गया, छुप के बैठ गया। ठीक है, ताकि आने वाले दोस्त को लगे कि वो तो घर में है ही नहीं। दूसरा दोस्त कैसे ना कैसे करके और मतलब सब सेट कर कर आके और दो बजे उसके घर के बाहर पहुँचा। जैसे ही घर के बाहर पहुँचा उसको ताला लगा मिला। बड़ा गुस्से में आ गया, यार पहले तो मुझे बुलाता है, मेरे को इतनी सारी बातें बोलता है कि तेरे को आना पड़ेगा, मैं सारे काम को सेट कर कर आके इतनी मुश्किल से जुगाड़ लगा कर आया हूँ, और अब ये आदमी जो है ये तो ताला लगा के कहीं चला गया। उसको बड़ा गुस्सा आया। ये जो दो कहानियाँ हैं, ये जो मैंने कहानी बताई उन दो लोगों की बताई जो अभी हम पढ़ रहे हैं। ए जो दोस्त है दैट इज एक एटम, और जो बी दोस्त है वो है इलेक्ट्रॉन। कुछ जगह पर ऐसा होता है कि ये जो न्यूक्लियस है, ये न्यूक्लियस किसी इलेक्ट्रॉन जो इसकी तरफ आ रहा है उसको बुलाता है। ये जो न्यूक्लियस है ये उसको बुलाता है अपने पास, लेकिन इस एटम का जो सराउंडिंग है वो हाईली डेंस है, इलेक्ट्रॉन क्लाउड से भरी हुई है, एकदम डेंस है। तो न्यूक्लियस तो चीख चीख के बुला रहा है आजा आजा आजा, लेकिन ये जो बाहर बाउंड्री यानी कि ताला लगा है उसके कारण ये इलेक्ट्रॉन आ भी नहीं पा रहा है। इसका मतलब न्यूक्लियस तो जेड इफेक्टिव तो खींच रहा है, लेकिन high electron cloud density, electron cloud जो डेंसिटी है वो डेंसिटी हाई है, और हाई होने के कारण क्या होगा, उस इलेक्ट्रॉन को इसमें एंट्री नहीं मिलेगी, या फिर अपन ऐसा कह सकते हैं बड़ी मुश्किल से मिलेगी। क्या मेरी बात समझ में आ गई या नहीं आ गई?
यस सर, आ गई।
ये हाई इलेक्ट्रॉन क्लाउड जो डेंसिटी है ये सेकंड पीरियड के पी ब्लॉक एलिमेंट्स में होती है। सेकंड पीरियड के पी ब्लॉक एलिमेंट्स में क्यों? क्यों? क्योंकि सेकंड पीरियड के पी ब्लॉक एलिमेंट होता है np1, np2, np3, मतलब 2p1, 2p2, 2pt, वो बहुत छोटे छोटे एटम्स हैं। किनकी बात कर रहा हूं? कार्बन, मैंने बोरोन से स्टार्ट करते हैं। बोरोन, कार्बन, नाइट्रोजन, ऑक्सीजन और फ्लोरीन, ये वो एटम्स हैं जो कि साइज में बड़े स्मॉल हैं। और इलेक्ट्रॉन है P1, P2, P3, P4, P5, electron cloud भर भर के है। एक इलेक्ट्रॉन जब इनकी तरफ आता है तो इनके आउटर में हाई इलेक्ट्रॉन क्लाउड डेंसिटी होती है, बहुत डेंस होते हैं, तो इसीलिए Electron Affinity जो होती है वो बहुत कम होती है। जबकि दूसरे एटम्स जो कि नीचे वाले हैं, थर्ड पीरियड एंड ऑनवर्ड, जैसे कि क्लोरीन हुआ इनके नीचे, इसके नीचे कौन हुआ? एल्यूमिनियम, चलो उसको तो छोड़ दो, इसके नीचे कौन हुआ? कार्बन के नीचे कौन हुआ? सिलिकॉन, इसके नीचे कौन हुआ? फॉस्फोरस, इसके नीचे कौन हुआ? सल्फर, इसके नीचे कौन हुआ? क्लोरीन। ये एक नॉर्मल है। क्यों? इनका साइज बड़ा हो गया। जब इनका साइज बड़ा हो गया तो ये जो क्लाउड है, मतलब ये फैल गया, तो इतना डेंस नहीं है। तो ऐसी कंडीशन में जब इलेक्ट्रॉन इनकी तरफ आता है तो न्यूक्लियस बुला रहा है और ये ताला भी नहीं लगा के बैठे हैं, तो ऐसी कंडीशन में इलेक्ट्रॉन इनकी तरफ आ जाता है। तो Electron Affinity इनका रिलेटिवली क्या है? ज्यादा है। इसको इलेक्ट्रॉन से प्यार ज्यादा है, जबकि इनको इलेक्ट्रॉन से प्यार उतना ज्यादा नहीं है। क्या बोलो, मेरी बात समझ में आ गई या नहीं आ गई?
अगर यानी इलेक्ट्रॉन क्लाउड लगा होगा तो इलेक्ट्रॉन वहाँ पे न्यूक्लियस पास नहीं आ पाएगा, न्यूक्लियस बनाना चाहता है तो।
क्या बोलता है, एक तो तेरी आवाज थोड़ी सी क्लियर ही नहीं आती, मुझे पता नहीं क्यों नहीं आती क्लियर। क्या बोलना चाह रहा है, वापस बोल।
अगर सर न्यूक्लियस अगर इलेक्ट्रॉन को बुलाना चाहता है तो इलेक्ट्रॉन से आ नहीं सकता यानी।
हाँ, क्योंकि हाई इलेक्ट्रॉन क्लाउड डेंसिटी है ना, हाई इलेक्ट्रॉन क्लाउड डेंसिटी है तो इलेक्ट्रॉन आएगा कैसे? जबकि यहाँ पर एक नॉर्मल केस है, जैसे इन जनरल अभी तक अपन पढ़ रहे थे वैसा केस है। देखो, क्या आपसे अगर मैं पूछता कि फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन में Electron Affinity का ऑर्डर बताओ तो टॉप टू बॉटम क्या साइज बड़ा होता जाता है, इलेक्ट्रॉन को बुलाना मुश्किल होता जाता है? तो क्या ऑर्डर होना चाहिए था फ्लोरीन से कम, क्लोरीन से कम, ब्रोमीन से कम, आयोडीन का ये ऑर्डर होना चाहिए था?
हाँ
Yes sir.
sir, yes sir.
बट हमने एक नई चीज क्या देखी, हमने नई चीज देखी कि फ्लोरीन को भी इलेक्ट्रॉन से प्यार नहीं है, और अगर फ्लोरीन को इलेक्ट्रॉन से प्यार नहीं है तो क्या होगा कि फ्लोरीन की Electron Affinity किससे कम हो जाएगी?
क्लोरीन
क्लोरीन से।
क्लोरीन से कम हो जाएगी। और अगर फ्लोरीन की Electron Affinity क्लोरीन से कम हो जाएगी, वो क्यों हुई वो समझ में आ गया। वैसे ऑक्सीजन फैमिली में तो सोचो ब्लंडर हो गया, ऑक्सीजन जो है उसको भी इलेक्ट्रॉन से प्यार कम है, लेकिन इतनी, इतना कम हो गया, दैट इज नॉट एक्सपेक्टेड। क्या मेरी बात समझ में आ गई या नहीं आ गई? क्या उसकी जो वैल्यू है ऑक्सीजन की, क्या वो पोलोनियम से भी कम हो गई? क्या मेरी बात समझ में आ गई या नहीं आ गई?
sir
यस सर, आ गए।
कम हो गई सर,
क्या बेटा
कम क्यों कम हो गई सर इसकी एफिनिटी?
इतनी देर से और क्या पढ़ रहे हैं गुरुशब्द हम, क्यों कम हो गई?
तो प्यार कम हो गया सर,
हाँ,
कम प्यार हो गया ना तो उसको।
अब और क्या समझाऊं मैं तुझे,
तो आपके रीजन हो सकता है क्यों कम प्यार हो गया, क्यों ऐसे एफिनिटी कम हो गया उसकी रीजन
तेरे कोई रीजन अच्छा नहीं लग रहा?
है सर, ये अच्छा रीजन है,
हाँ,
अच्छा रीजन है सर।
तो फिर तो और कोई रीजन क्यों पूछ रहा है? मैंने बोला ना कार्बन, नाइट्रोजन, ऑक्सीजन, फ्लोरीन, इनमें हाई इलेक्ट्रॉन क्लाउड डेंसिटी है वैलेंस शेल की, तो इलेक्ट्रॉन जो ऐड हो रहा है उसके अट्रैक्शन कम हो जाएगा, तो इसलिए इनकी एफिनिटी कम हो गई। अब फ्लोरीन की कम हुई सिर्फ क्लोरीन से, लेकिन इनकी कम हुई काफी ज्यादा। मैं ये कहना चाह रहा हूं
सर।
वो किसी की वैल्यू कम होगी, कितनी कम होगी ये तो जस्टिफाई नहीं कर सकते ना, कुछ कम होगी, कितनी कम है,
सर समझ आ गया।
ठीक है। तो वही चीज हमने देखी, देखो यहाँ पर लफड़ा हो गया। ये सेकंड पीरियड के पी ब्लॉक के एलिमेंट्स हैं और ये थर्ड पीरियड है। नॉर्मली टॉप टू बॉटम तो Electron Affinity घटनी चाहिए ना, क्योंकि साइज बड़े होते जा रहे हैं तो Electron Affinity कम हो जाती जानी चाहिए। लेकिन यहाँ पर बस इस जगह पर Electron Affinity थर्ड वालों की ज्यादा है सेकंड से, थर्ड वालों की ज्यादा है सेकंड से, थर्ड वालों की सेकंड से, थर्ड वालों की सेकंड से, थर्ड वालों की सेकंड से। इसीलिए मैंने वहाँ पर जो आपको टेबल बनवाई थी ना, ये अगर अपन पीछे चलें और इसके पीछे वाले पेज पर, और पीछे चलें इस पेज पर, इस पेज पर चलें तो हमने यहाँ पर क्या देखा कि ओनली नाइट्रोजन एटम मैंने क्यों लिखा, क्योंकि नाइट्रोजन के साथ में दो घटनाएँ घट गई हैं। कौन कौन सी? एक तो उसका पी थ्री कॉन्फ़िगरेशन है और दूसरा कि उस बहुत छोटा होने के कारण हाई इलेक्ट्रॉन क्लाउड डेंसिटी है, इसके कारण नाइट्रोजन को प्यार नहीं है। बाकी फॉस्फोरस या आर्सेनिक एंटीमनी नीचे वालों को तो फिर भी प्यार है, क्योंकि वहाँ पे तो पी थ्री है तो प्यार कम हो सकता है, ये मैं मान लेता हूँ, लेकिन जीरो प्यार है ऐसा नहीं है। जबकि नाइट्रोजन के साथ तो दो दो प्रॉब्लम्स हो गई। क्या क्या प्रॉब्लम हो गई?
नाइट्रोजन का नाइट्रोजन का
Sir.
एक तो पी थ्री कॉन्फ़िगरेशन का और दूसरा प्रॉब्लम
का इलेक्ट्रॉन का डेंसिटी ज्यादा है।
electron cloud, valence electron cloud density बहुत ज्यादा है। क्या मेरी बात समझ में आ रही है या नहीं आ रही?
कैसा
Yes sir, आ रही है।
ठीक है, आगे चलते हैं और एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक पढ़ते हैं, that is second electron gain enthalpy. ये क्या चीज है? सेकंड electron gain enthalpy ये क्या चीज है, इसको समझने की कोशिश करते हैं। एक एटम है, उसको इलेक्ट्रॉन से प्यार था या नहीं था, कुछ भी, उसने इलेक्ट्रॉन ले लिया और बनाया ए नेगेटिव। क्या बना लिया? ए नेगेटिव। हो सकता है उसको इलेक्ट्रॉन से प्यार था तो एनर्जी रिलीज हुई, और हो सकता है कि उसको इलेक्ट्रॉन से प्यार नहीं था तो एनर्जी देनी पड़ी, that is electron gain enthalpy positive. पहले बताओ यहाँ तक मेरी बात समझ में आ गई या नहीं आ गई?
तो देनी पड़ी है इलेक्ट्रॉन गेन पॉजिटिव आएगा और रिलीज की तो नेगेटिव आएगा।
मेरी बात समझ में आ गई या नहीं आ गई?
सर।
Yes sir.
आ गई। बात है अब की कि अब इस ए नेगेटिव को हमने सेकंड बार इलेक्ट्रॉन दिया, एक और इलेक्ट्रॉन दिया। ये जो ए नेगेटिव है, इस ए नेगेटिव को हमने एक बार और इलेक्ट्रॉन दिया। क्या बताओ ऐसे केस में, ऐसे केस में क्या जब हम इसको इलेक्ट्रॉन देंगे तो क्या इसके इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट करने की टेंडेंसी नहीं होगी? ये बात बहुत इजीली जस्टिफाई की जा सकती है। क्यों? क्या इस पे मौजूद नेगेटिव चार्ज, इस पे मौजूद ये नेगेटिव चार्ज इस इलेक्ट्रॉन को आने से मना कर देगा?
Yes sir.
तो सेकंड अगर अपन को इलेक्ट्रॉन डालना है तो वो पॉजिटिव होगी, और यहाँ पर मैंने लिखा है ऑलवेज। क्या ये बात समझ में आ रही है या नहीं आ रही है?
Yes sir.
तो मैंने यहाँ पर क्या लिखा, दैट इज सेकंड, ऐसे लिख लेता हूँ, second electron gain enthalpy, second delta H E G, second delta H E G is positive, और यहाँ लिखता हूँ ऑलवेज। क्या ये बात समझ में आई या नहीं आई?
Yes sir.
Second electron gain enthalpy positive होगी, electron gain enthalpy पॉजिटिव होगी, और मैं वर्ड लिख रहा हूँ ऑलवेज।
Yes sir.
इस पॉइंट ऑफ टाइम पर, इस पॉइंट ऑफ टाइम पर आप क्या देखने जा रहे हैं उस बात को ध्यान से सुनना। यहाँ पर हम जो चीज समझने चाह रहे हैं वो ये समझना चाह रहे हैं कि जब ऑक्सीजन, एक एग्जाम्पल ले रहा हूँ बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ऑक्सीजन को इलेक्ट्रॉन दिया, ऑक्सीजन नेगेटिव बना, क्या पहली electron gain enthalpy नेगेटिव है, जस्टिफाइड है या नहीं है?
Yes sir.
क्या ये जस्टिफाइड है, हाँ या ना?
Yes sir, justified है।
जब हमने सेकंड इलेक्ट्रॉन, अ, इसको देने की कोशिश करी, सेकंड बार इलेक्ट्रॉन देने की कोशिश करी तो O2 नेगेटिव बना, O2 नेगेटिव बना, तो ये वैल्यू क्या पॉजिटिव आएगी? जबरदस्ती इलेक्ट्रॉन दिया हमने, हमारे कॉन्सेप्ट के हिसाब से भी आएगी।
Yes sir.
लेकिन आज तक आप ऐसा नहीं समझ रहे थे, क्यों? बोर्ड पर जरा ध्यान से देखो, आपके हिसाब से O नेगेटिव का कॉन्फ़िगरेशन होता है one S two, two S two, two P four. जब एक इलेक्ट्रॉन ले लिया तो two S two, two P five हो गया, और जब दूसरा इलेक्ट्रॉन ले लिया two S two, two P six हो गया, सो कॉल्ड ऑक्टेट। और आप दुनिया में क्या देखते हो? दुनिया में क्या देखते हो कि ऑक्सीजन हमेशा ऑक्सीजन टू नेगेटिव बनाता है, नाइट्रोजन हमेशा नाइट्रोजन थ्री नेगेटिव बनाता है, फ्लोरीन हमेशा माइनस वन बनाता है। क्या ये प-, पता है ना आप लोगों को?
Yes sir.
तो उसके हिसाब से तो ऑक्सीजन हमेशा टू नेगेटिव बना के रहना चाहिए, और अगर वो ये बनाना चाहता है, ऑक्सीजन टू नेगेटिव अगर बनाना चाहता है, तो ये बात भी क्लियर हो रही है मुझे इस बात से कि ये सेकंड electron gain enthalpy फिर पॉजिटिव कैसे है। ये तो वो चाहता है, इस प्रोसेस को तो करना वो चाहता है, और अगर करना चाहता है तो एनर्जी तो रिलीज होनी चाहिए, कोई भी चीज होनी चाहिए, लेकिन यहाँ तो वैल्यू क्या आती है, पॉजिटिव आती है। क्या जो मैंने बोला वो समझ में आ गया या नहीं आ गया?
Yes sir, आ रहा है।
क्या समझा अपन ने, क्या समझने की कोशिश करी, क्या समझ में आया हमारे?
सर कि सेकेंड electron gain enthalpy हमेशा पॉजिटिव होती है, बट आपने बोला कि जो हमें लगता है कि अगर ऑक्सीजन O2 माइनस बनाना चाहता है तो उसको हम एनर्जी क्यों सप्लाई करें, वो तो खुद ही हो जाना चाहिए।
फिर तो वो एनर्जी रिलीज होनी चाहिए थी ना।
Yes sir.
तो वापस से मैं अपनी पुरानी बात को दोहराता हूँ, शायद आप वापस याद कर लें, उसको रिकलेक्ट कर लें।
कि अगर हम ऑक्सीजन से ऑक्सीजन नेगेटिव से ऑक्सीजन टू नेगेटिव बना रहे हैं, दिस इज अ आइसोलेटेड प्रोसेस, जबकि तुम बात कर रहे हो ऑक्टेट वर्ड की, वो एक्चुअली कंपाउंड फॉर्मेशन दौरान की बात हो रही है कि ऑक्सीजन को जब ज़िम्मेदारी दी गई है तो कंपाउंड बना तो ऑक्सीजन टू नेगेटिव बनाएगा, और तब ऑक्सीजन के कारण ऐसा नहीं हो रहा है, ओवरऑल जब कंपाउंड बना तो एनर्जी रिलीज हो रही है, दिस इज द पॉइंट। जबकि सिर्फ अगर अपन इस प्रोसेस की बात कर रहे हैं, हम सिर्फ इस प्रोसेस की बात कर रहे हैं, तो क्या होगा?
पॉजिटिव होगी electron gain enthalpy सेकंड।
क्योंकि कंपाउंड में बहुत सारे, कंपाउंड जब बनेगा तो बहुत सारे स्टेप्स होंगे, उनमें से कुछ नेगेटिव स्टेप्स हैं, कुछ पॉजिटिव स्टेप्स हैं, कोई दूसरे स्टेप्स भी पॉजिटिव और नेगेटिव होंगे। ओवरऑल क्या होना चाहिए? एनर्जी रिलीज होनी चाहिए, पर इस स्टेप में तो एनर्जी गेन ही होगी। नहीं समझ में आई बात?
आ गए सर।
पॉइंट है, समझ में आ रही है मेरी बात कि अगर हम इस आइसोलेबल प्रोसेस, आइसोलेटेड प्रोसेस को देखेंगे तो इस जगह पर तो second electron gain enthalpy positive ही होगी। आपके दिमाग में जो कंफ्यूजन है कि सर ऑक्सीजन टू नेगेटिव तो बनना चाहता है, वो नेगेटिव होगी, वो ऐसा नहीं है, क्योंकि वो कंपाउंड बनने की बात हो रही है, इस प्रोसेस की बात नहीं हो रही है।
सर ionization energy में भी जो सेकंड ionization energy उसका भी यही रीजन है ना?
नहीं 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 नहीं, ionization energy तो कहानी उल्टी है, उसमें तो इलेक्ट्रॉन निकालना तो एनर्जी देनी ही पड़ेगी।
नहीं सर, मैं बोल रही हूँ सेकंड ionization energy में भी जो हमें डाउट आता है कि आ, वो यू नो हमें
मैग्नीशियम टाइप्स जो डाउट आता है कि हमें ऑक्टेट की फीलिंग के कारण हम आंसर्स करने की कोशिश करते हैं, जबकि ऑक्टेट जो वर्ड है वो कंपाउंड फॉर्मेशंस के दौरान यूज करेंगे अपन वर्ड, कभी भी आइसोलेटेड प्रोसेस के दौरान यूज नहीं करेंगे।
यस सर, मैं बोल रही हूँ यस सर, समझ आ गया।
समझ में आ गया? चलिए आगे बात करते हैं। एक और बात, जैसे सोडियम को इलेक्ट्रॉन देना है और सोडियम नेगेटिव बनाना है, मन में क्या लगता है सर सोडियम को नेगेटिव बनाता होगा, सर कैसी बातें कर रहे हो, सोडियम तो पॉजिटिव ही बनाता है। अरे वो प्रोसेस कंपाउंड फॉर्मेशन की बात कर रहे हैं। अगर अपन एक आइसोलेटेड प्रोसेस कर रहे हैं कि Electron Affinity बताओ दुनिया के सारे एलिमेंट की Electron Affinity कैसी है, उसको इलेक्ट्रॉन से प्यार है, तो ऐसी कंडीशन में इलेक्ट्रॉन जब अपन देंगे तो एनर्जी क्या होगी, रिलीज होगी।
माइनस
देखो नेगेटिव आ रहा है। दूसरा इलेक्ट्रॉन दोगे अगर तो ऑफकोर्स आपको एनर्जी सप्लाई करनी पड़ेगी।
ओके
आगे चलते हैं। क्लोरीन को अगर अपन ने इलेक्ट्रॉन दिया, क्लोरीन को इलेक्ट्रॉन अगर हमने दिया तो क्लोरीन नेगेटिव बना, electron gain enthalpy नेगेटिव। अगर एक और इलेक्ट्रॉन देंगे तो क्या होगा?
पॉजिटिव.
पॉजिटिव। सेकंड हमेशा पॉजिटिव होगी। अब तुमको एक और चीज दिखा रहा हूं, जैसे तुमने ऑक्सीजन में देखा था ना, ऑक्सीजन में तुम्हें लग रहा था ऑक्सीजन टू नेगेटिव बनना तो प्रकृति का नियम है सर, ऑक्सीजन टू नेगेटिव तो बना के रहेंगे हम, पर हमने अभी क्या सीखा, ऑक्सीजन टू नेगेटिव बनना कोई बहुत अच्छा नहीं है। इनफैक्ट अभी मैं आगे जाके तुम्हें बताऊंगा, ये जो पहली टर्म नेगेटिव और ये जो दूसरी टर्म पॉजिटिव है ना, इन दोनों का सम पॉजिटिव होता है, इन दोनों का सम पॉजिटिव होता है। मतलब ये एनर्जी रिलीज हो रही है मान लो सौ, और यहां पर एनर्जी जो गेन हो रही है ना वो सौ से ज्यादा है, तो ओवरऑल गेन हो रही है। पहले हमारे रिलीज हुई सौ और यहां पे गेन हुई डेढ़ सौ, मतलब वन फिफ्टी। तो क्या हुआ फाइनली कि हमने फिफ्टी एनर्जी उल्टा दी है ओ से O two negative total process के लिए। समझ में आ रही है? यानी कि ओवरऑल ऑक्सीजन से ऑक्सीजन टू नेगेटिव बनना इज नॉट फेवरेबल। तो सर फिर ये क्यों बनता है ऑक्सीजन टू नेगेटिव? क्योंकि ओवरऑल कंपाउंड बनाने के लिए कहा जाता है। जब ओवरऑल हम कंपाउंड बनाते हैं तब ये वाली बात कही जाती है। क्या मेरी बात समझ में आ गई या नहीं आ गई?
Yes sir.
चलो आगे बढ़ते हैं। अब मैं बोल रहा था ना एक और नई कहानी, नाइट्रोजन देखो, या नाइट्रोजन हमने बचपन से पढ़ा है, नाइट्रोजन थ्री नेगेटिव में रहता है, पढ़ा है।
सर कल देखे दुनिया देखे तो।
अभी बोर्ड पर देखो क्या हो गया, नाइट्रोजन से नाइट्रोजन नेगेटिव बनाने में पहली वैल्यू पॉजिटिव, ये तो पढ़ा अभी अपन ने, नाइट्रोजन को पहला पॉजिटिव चाहिए, पहले एनर्जी दे, देनी पड़ेगी नाइट्रोजन के केस में। तो
यस सर।
अब आप देख सकते हो पहली पॉजिटिव, दूसरी पॉजिटिव, तीसरी भी पॉजिटिव, तो टोटल भी पॉजिटिव ही रहेगी।
तो सर।
यानी कि बताओ नाइट्रोजन से नाइट्रोजन थ्री नेगेटिव बनना फेवरेबल या अनफेवरेबल?
अनफेवरेबल,
अनफेवरेबल। लेकिन फिर भी नेचर में नाइट्रोजन थ्री नेगेटिव क्यों एग्जिस्ट करता है?
क्योंकि कंपाउंड के लिए वो स्टेबल है।
कंपाउंड बनाने के लिए दूसरी एनर्जी रिस्पॉन्सिबल है, आगे जाके पढ़ेंगे, नाम है लैटिस एनर्जी। क्या पढ़ेंगे अपन? लैटिस एनर्जी। जब लैटिस क्रिएट होता है तो उस लैटिस क्रिएशन के दौरान एनर्जी रिलीज हो जाती है। एक सोचो ना, हमने कोई एक फैक्ट्री डाली या हमने कोई एक नया बिजनेस स्टार्ट करा, क्या पहले बहुत सारे खर्चे होंगे?
Yes sir.
पर वो खर्चे किए जाते हैं, क्यों? क्योंकि आगे जाके क्या होने वाला है, जब सारा प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगा तो फायदा होगा। क्या ये बात समझ में आ गई या नहीं आ गई?
यस सर, आ गई।
चलिए आगे बढ़ने से पहले फिर से Electron Affinity आज अपन ने क्या पढ़ा उसको रिवाइज कर लेते हैं। जरा बोर्ड पर ध्यान से देखना, पूरी Electron Affinity को मैं रिवाइज करा रहा हूं। Electron Affinity क्या है? इलेक्ट्रॉन के लिए प्यार। कोई एटम है, ये एटम है, इलेक्ट्रॉन जा रहा है, जा रहा है तो वो उसको प्यार करेगा।
एक एटम को भी इलेक्ट्रॉन से प्यार है, दूसरे एटम को भी प्यार है, कितना प्यार है, किसको ज्यादा है, ये मेजरेबल नहीं है। तो क्या करेंगे, ये प्रोसेस कराकर देख लेंगे, दोनों को इलेक्ट्रॉन दे देंगे, दोनों एटम से दोनों को एक एक इलेक्ट्रॉन मिल गया। जब इलेक्ट्रॉन मिला तो ये इसने भी एनर्जी रिलीज करी, मान लो इसने भी एनर्जी रिलीज करी, जिसने एनर्जी रिलीज ज्यादा करी उसको प्यार ज्यादा था, और जितनी ज्यादा रिलीज करी उतना ज्यादा प्यार था। तो affinity is the tendency, but to measure the tendency we have to perform a process, और वो जो प्रोसेस है हमने करके देखा, वी गेट द थिंग्स। हमने कहा कि affinity is just a tendency, electron gain enthalpy is the amount of energy change, either release और गेन। दुनिया के जितने भी एलिमेंट्स हैं उन सभी एलिमेंट्स के अंदर हम ये मान के चलते हैं इलेक्ट्रॉन से प्यार है, और जब वो इलेक्ट्रॉन लेंगे तो एनर्जी रिलीज करेंगे, जितनी एनर्जी रिलीज करेंगे is the value of the प्यार। दूसरी बात, नाइट्रोजन एटम सेकेंड है और नोबल गैसेस, इनको इलेक्ट्रॉन से प्यार नहीं है, तो electron affinity set to be zero. पर अगर हमने प्रोसेस जबरदस्ती कराया तो एनर्जी रिलीज की जगह एनर्जी देनी पड़ गई, एनर्जी अगर देनी पड़ गई तो जितनी एनर्जी देनी पड़ गई that is the electron affinity, मतलब नफरत, तो वो नेगेटिव से डिनोट की जाएगी। फिर हमने बात करी सेकेंड electron gain enthalpy की। हमने कहा दुनिया में हमेशा ये बात ध्यान रखना कि second electron delta H E G, electron gain enthalpy जो होती है वो पॉजिटिव होती है ऑलवेज। क्यों पॉजिटिव होती है ऑलवेज? क्योंकि उनको इलेक्ट्रॉन से प्यार
नहीं होता।
हो ही नहीं सकता। क्यों नहीं हो सकता? क्योंकि electron is being added in an anion. क्या एक इलेक्ट्रॉन जो ऐड हो रहा है वो एनायन में ऐड हो रहा है और एनायन इलेक्ट्रॉन को रिपेल कर देगा। तो सेकंड वाली जो, अ, है वो हमेशा क्या होती है? पॉजिटिव ही होती है। This is the very important point to be noted. अब सर ऐसी चीज हम अपने चारों तरफ खूब ज्यादा देखने वाले हैं। क्यों? हम आज तक सोचते थे ऑक्सीजन टू नेगेटिव का फॉर्मेशन, सल्फर टू नेगेटिव का फॉर्मेशन, नाइट्रोजन थ्री नेगेटिव का फॉर्मेशन, ये तो बहुत फेवरेबल है। क्यों? क्योंकि इनका तो ऑक्टेट कंप्लीट हो गया, ये तो ऐसा चाहते हैं। बट इन एग्जाम्पल्स के थ्रू हमने देखा कि ऑक्सीजन से ऑक्सीजन नेगेटिव फेवरेबल है, लेकिन ऑक्सीजन नेगेटिव से ऑक्सीजन टू नेगेटिव फेवरेबल नहीं है, क्योंकि second electron gain enthalpy positive है, इनफैक्ट ओवरऑल भी पॉजिटिव है। तो ये जो स्टेबिलिटी आ रही है ये किसके लिए दी जाती है? कंपाउंड फॉर्मेशन के लिए। सोडियम क्लोरीन के एग्जाम्पल सिंपल थे, हमको समझ में आ गए। सोडियम का एग्जाम्पल इसलिए क्योंकि इन जनरल हम सोडियम को नेगेटिव कभी देखते नहीं है, क्योंकि कंपाउंड में वो ऐसा करता नहीं है। लेकिन अगर मैं आइसोलेटेड कंडीशन में सोडियम को इलेक्ट्रॉन दूँगा तो उसको इलेक्ट्रॉन अच्छा लगता है, वो लेगा और एनर्जी रिलीज कर देगा, इलेक्ट्रॉन लेगा और एनर्जी रिलीज कर देगा। जबकि नाइट्रोजन का एग्जाम्पल भी बहुत अच्छा एग्जाम्पल था, नाइट्रोजन से नाइट्रोजन नेगेटिव ही अनफेवरेबल था, तो सेकंड भी, थर्ड तो है ही अनफेवरेबल। और हम सोचते हैं नाइट्रोजन थ्री नेगेटिव बनाओ साला बहुत स्टेबल है, तो वो हमने समझा कि नाइट्रोजन थ्री नेगेटिव का बनना, नाइट्रोजन थ्री नेगेटिव का बनना थर्मोडायनेमिकली इस प्रोसेस के थ्रू फेवरेबल नहीं है। फिर हमने कहा factors affecting electron affinity, size था, इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज था, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन था, टाइप ऑफ द ऑर्बिटल था जिसमें इलेक्ट्रॉन ऐड हो रहा है, और एक बहुत ही इंपॉर्टेंट था दैट इज वो दोस्त वाली बात, जिसके अंदर एक इलेक्ट्रॉन जब ऐड किया जा रहा है तो outer shell electron cloud density होने के कारण Electron Affinity हो जाती है कम, विच इज नॉट एक्सपेक्टेड कि फ्लोरीन है बहुत छोटा है तो बहुत प्यार होगा, पर फ्लोरीन का प्यार क्लोरीन से कम है। हमने कहा कि फ्लोरीन को इलेक्ट्रॉन से प्यार क्लोरीन से कम है। याद रखना हम बात कर रहे हैं Electron Affinity की, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी की नहीं। हो सकता है आपको इलेक्ट्रोनेगेटिविटी पता हो, दुनिया का most electronegative element is fluorine, तो वो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी में बता दूँगा, but now we are talking about just electron affinity. And electron affinity के केस में अभी मैंने आपको क्या बताया, किसकी Electron Affinity ज्यादा?
जो जिससे ज्यादा इलेक्ट्रॉन को प्यार होगा, टेंडेंसी ज्यादा।
फ्लोरीन की कम हो गई है कुल मिलाकर क्लोरीन से, तो क्लोरीन की ज्यादा हो गई है। तो दुनिया में मोस्ट Electron Affinity किसकी हो गई? सीएल की हो गई क्या?
हाँ, सीएल की होगी सर।
देखिए फ्लोरीन की तो सीएल से कम हो गई, तो सबसे ज्यादा Electron Affinity किसकी हो गई?
Yes sir.
सीएल की हो गई पूरी periodic table में, हाँ या ना? क्योंकि टॉप टू बॉटम जाएँगे तो घटेगी, लेफ्ट टू राइट जाएँगे तो बढ़ेगी, तो क्लोरीन की तो सबसे ज्यादा होनी है।
Yes sir.
यानी कि क्लोरीन की सबसे ज्यादा हो गई क्वेश्चन आएगा
हाँ, ये बात मैंने बोली। अभी देखते हैं Electron Affinity के लिए लेफ्ट टू राइट जा रहे हैं तो आप देख रहे हो इन जनरल Electron Affinity क्या हो रही है, बढ़ रही है। क्या ये बात याद रहेगी? टॉप टू बॉटम जा रहे हैं तो Electron Affinity कम हो रही है। क्या ये जनरल ट्रेंड समझ में आ रहा है या नहीं आ रहा है?
Yes sir.
सर।
ये जनरल ट्रेंड सभी को समझ में आ गया या नहीं आ गया?
Yes sir, आ गया।
Perfectly clear, any doubt?
No doubt sir.
अब जो बताने जा रहा हूँ उसके लिए बड़ी हिम्मत की जरूरत है, प्लीज मतलब बिल्कुल अपना ब्रेन स्टेबल कर लेना और ध्यान से सुनना। बोलूं बेटा मैं?
Yes sir.
देखो बोर्ड पे जो समझाने जा रहा हूँ उस बात को ध्यान से देखना। मैंने आपको कहा यहां पर सबसे पहले मैंने एक एग्जाम्पल लिया सेकंड पीरियड का। सेकंड पीरियड की Electron Affinity हमें देखनी है, Electron Affinity सेकंड पीरियड के एलिमेंट्स लिखता हूं। Elements are lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, oxygen, fluorine और नियॉन। क्या ये एलिमेंट्स हैं सेकंड पीरियड के? सबसे पहले हमने कहा लेफ्ट टू राइट जाएँगे तो Electron Affinity बढ़ेगी, इस बात को ध्यान हम रखते हैं। तो Electron Affinity को बढ़ा दो, ये बढ़ाई, ये बढ़ाई, ये बढ़ाई, ये बढ़ाई, ये बढ़ाई, ये बढ़ा दी और ये बढ़ा दी। क्या ये होना चाहिए था? क्योंकि लेफ्ट टू राइट जाते हैं तो Electron Affinity बढ़नी चाहिए थी, हाँ या ना? बट अब मैंने तीन एलिमेंट को ध्यान से देखा, एक तो था बेरिलियम, दूसरा था नाइट्रोजन
नहीं।
और तीसरा था नियॉन। ये जो तीन एलिमेंट थे इनको इलेक्ट्रॉन से प्यार ही नहीं है। याद करो हमने कहा था Electron Affinity इनकी जीरो है, इनको इलेक्ट्रॉन से प्यार
नहीं है।
नहीं है। तो हमने क्या किया, इन तीनों एलिमेंट्स को, इन तीनों एलिमेंट्स को उठाकर हम लोग पीछे ले गए क्योंकि इनको प्यार नहीं है। तो मैंने नियॉन को उठाया और सबसे पीछे ले गया। क्लियर? नियॉन को उठाया और मैं सबसे पीछे ले गया क्योंकि प्यार है ही नहीं। उसके थोड़ा आगे मैं बेरिलियम को ले गया। क्यों? सोचो ना, नियॉन को तो बिल्कुल प्यार नहीं होगा, लेकिन बेरिलियम को उसके रिस्पेक्ट में उतनी भी प्रॉब्लम नहीं होगी जितनी नियॉन को है। तो बेरिलियम को थोड़ा उसके आगे रख दिया, गलत तो नहीं कह रहा हूं मैं।
Yes sir.
और जो नाइट्रोजन भाई साहब हैं उनको भी पीछे ले जाना पड़ेगा क्योंकि उनकी भी Electron Affinity जीरो है। उसको थोड़ा और आगे रख दिया। क्यों आगे रख दिया? ये सोच के कि भाई लेफ्ट टू राइट जा रहे हैं, जेड इफेक्टिव बढ़ रहा है तो नाइट्रोजन का बेरिलियम से ज्यादा ही होगा, और नाइट्रोजन का बेरिलियम से ज्यादा होगा तो इसलिए अपन ने कह दिया कि बेरिलियम से थोड़ा सा आगे रख दो। क्या यहां तक जो भी मैंने बोला इन सबको पीछे उठा के रखा वो समझ में आ गया या नहीं आ गया?
यस सर, आ गया।
सच में समझ में आ गया?
Yes sir.
आइए आगे देखते हैं, इसके आगे की तरफ बढ़ने की कोशिश करते हैं। ये क्लियर हो गया या नहीं हो गया?
यस सर। सर फिर ऑर्डर कैसे लिखेंगे इसको ऑर्डर?
अरे यार अभी रुक जा, आगे चलते हैं। अब अपन बात करके चलते हैं एक और एलिमेंट की, और वो जो एलिमेंट है वो एलिमेंट है लिथियम। ये जो लिथियम एलिमेंट है ये इलेक्ट्रॉन कहां लेगा, जल्दी से बताओ। क्या ये लिथियम इलेक्ट्रॉन लेगा? एन एस वन है इसका कॉन्फ़िगरेशन, मतलब अपन ऐसा मान सकते हैं टू एस वन। तो क्या ये एस ऑर्बिटल में इलेक्ट्रॉन लेगा?
यस सर, एस ऑर्बिटल में।
और अगर ये एस ऑर्बिटल में इलेक्ट्रॉन लेगा, इस बात का क्या मतलब है? ये लोग सब जने पी ऑर्बिटल में इलेक्ट्रॉन लेने वाले हैं और ये एस ऑर्बिटल में इलेक्ट्रॉन लेने वाला है, तो बताओ लिथियम को इलेक्ट्रॉन लेने की टेंडेंसी ज्यादा होगी?
यस सर, ज्यादा हो जाएगी।
अगर इलेक्ट्रॉन लेने की टेंडेंसी उसकी ज्यादा हुई तो ऐसी कंडीशन में लिथियम उठ के बोरोन के आगे आ जाएगा, क्योंकि बेरिलियम तो रास्ते से हट गया। अब बोरोन है पी में ले रहा है, ये एस में ले रहा है, ये कहां ले रहा है? एन एस वन, ये कहां ले रहा है? एनपी वन में लेगा इलेक्ट्रॉन जब लेगा, तो ऐसी कंडीशन में लिथियम की वैल्यू बोरोन से आगे आ गई। हाँ या ना?
Yes sir.
Yes sir.
चलिए फाइनल ऑर्डर लिखता हूँ। फाइनल ऑर्डर अगर मैं लिखूं तो फाइनल ऑर्डर क्या आएगा? सबसे पहले क्या नियॉन आ जाएगा?
यहाँ सबसे छोटा।
नियॉन से आगे क्या बेरिलियम आ जाएगा? और बेरिलियम से आगे क्या नाइट्रोजन आ जाएगा?
Yes sir.
इन तीनों को इलेक्ट्रॉन से प्यार नहीं है, इन तीनों को इलेक्ट्रॉन से प्यार नहीं है।
Yes sir.
मैंने उसके बाद कलर ऑफ पेन चेंज किया और अब लिखना चालू करा। कौन आएगा बताओ गुरशब्द इसके बाद?
सर सर बोरॉन आ जाएगा।
बोरोन, बोरोन आ गया। फिर कौन आएगा?
बेरिलियम।
हाँ क्या बोला?
नहीं सर लिथियम आएगा, लिथियम, सॉरी लिथियम आएगा।
लिथियम आएगा। लिथियम के बाद
बेरी ये आ जाएगा। नहीं sir carbon, carbon,
कार्बन। फिर कौन आएगा?
नाइट्रोजन सर ऐसे और नाइट्रोजन सर नहीं नाइट्रोजन तो लिख दिया सर, वो आ जाएगा सर।
फिर फ्लोरीन।
हाँ हो गया।
ये सब वो लोग हैं जिनको इलेक्ट्रॉन से प्यार था, हाँ या ना?
Yes sir.
मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि इनकी electron gain enthalpy नेगेटिव थी, इनकी electron gain enthalpy पॉजिटिव थी, हाँ या ना?
Yes sir.
वरदायिनी जरा बात को ध्यान से समझना, this is not the order of electron gain enthalpy, क्योंकि पॉजिटिव टर्म्स और नेगेटिव टर्म्स में पॉजिटिव टर्म आगे थोड़ी होती है।
Sir ये Electron Affinity का ऑर्डर है।
This is the order of electron affinity. मैं बार-बार इस बात को लिखना चाहूँगा, ऑर्डर ऑफ Electron Affinity ये टेंडेंसी का ऑर्डर है, एंड देन ओनली हम इस ऑर्डर को ड्रॉ कर सकते हैं। इनफैक्ट हम ये ऑर्डर को परफेक्टली इनके लिए, येलो वालों के लिए तो बोल सकते हैं, लेकिन उनके लिए बोलना तो वैसे ही ठीक नहीं होगी। यार एक बात बताओ, इस ये पढ़ने में बेकार है, ये भी आदमी पढ़ने में बेकार है, ये भी आदमी पढ़ने में बेकार है, तीनों आदमी पढ़ने में बेकार हैं और तीनों के जीरो मार्क्स आए हैं। अब मैं इनको ग्रेड कैसे करूँ कि कौन ज्यादा खराब है या कौन ज्यादा अच्छा है इन तीनों में से? तो मार्क्स तो तीनों के जीरो हैं।
यस सर, नहीं कर सकते।
तो हम उल्टा करके सोच सकते हैं ना कि यार electron gain enthalpy को इमेजिन करो कि क्या नियॉन के अंदर इलेक्ट्रॉन डालने में सबसे ज्यादा ताकत लगेगी, इलेक्ट्रॉन उसमें ऐड करने में सबसे ज्यादा परेशानी होगी, तो let's neon be the least favourable, let's neon be the atom having least electron affinity, उसकी प्यार सबसे कम है। तो इनकी Electron Affinity का जो ऑर्डर है वो इनकी electron gain enthalpy के बेसिस पर दिया गया है कि जितनी ज्यादा पॉजिटिव, जितना ज्यादा खर्चा, उतनी कम electron affinity.
Yes.
Yes sir.
More delta H, more positive delta H EG, ऐसे लिखता हूँ, more positive electron gain enthalpy, less will be the, will be the electron affinity. हाँ या ना
Sir.
बोलो, मेरी बात समझ में आ गई?
Yes sir.
Yes sir.
और इनके लिए क्या लिखूं, इनके लिए क्या लिखूं, क्या लिखूं? More negative electron gain enthalpy, क्योंकि इनकी तो नेगेटिव है, more will be the electron affinity. क्या बोलो, मैं सही बोल रहा हूँ या नहीं बोल रहा हूँ? ये एनर्जी रिलीज की बात कर रहे हैं, तो जितनी ज्यादा रिलीज होगी उतनी Electron Affinity ज्यादा होगी।
Yes sir.
अभी भी समझ में नहीं आया या आ गया?
सर आ गया।
अब कैसे आ गया?
Yes sir.
आप सोचो कि अगर ये ऑर्डर मैं आपको डायरेक्टली लिख दूँ तो आपको लगेगा सर इतना रैंडम ऑर्डर, कोई कभी आ रहा है कोई कभी आ रहा है, सर लिथियम आगे आ गया, नाइट्रोजन पीछे आ गया, क्या समझना बड़ा मुश्किल हो जाएगा, याद ही नहीं कर पाएँगे। क्या अब बताओ जो ये एरोज बनाए उनसे याद हो गया? पहले रेगुलर ऑर्डर लिख लो, नियॉन को सबसे पीछे, बेरिलियम को उसके आगे, नाइट्रोजन को उसके आगे, एक काम खत्म। व्हाइट वाले जो लाइंस मैंने बनाई है वो वाला काम खत्म, हाँ या ना?
Yes sir.
फिर उसके बाद क्या करो, लिथियम को उठा के आगे कर दो। क्यों आगे कर दो?
क्योंकि लिथियम का इलेक्ट्रॉन एस ऑर्बिटल में जा रहा है।
तो उसको उठा के हमने आगे कर दिया। अगर सच में ये बात समझ में आ गई तो मुझे थर्ड पीरियड को भी तुम बताओगे। ये मैंने लिखा थर्ड पीरियड और हमने Electron Affinity का ऑर्डर लिखना है। एलिमेंट्स आर, Elements are sodium, then magnesium, then aluminium, silicon, phosphorus, sulphur, chlorine, argon. बताएगा गुरशब्द क्या ऑर्डर करूँ सबसे पहले?
हमें आर्गन को सबसे पीछे लिखना पड़ेगा।
अरे पहले सिंपल तो लिख, पीछे और आगे बाद में करेगा। पहले क्या कहेगा, इधर से इधर जाते हैं तो Electron Affinity बढ़ती है, तो सबसे पहले तो ये ऑर्डर्स बनाएगा,
सर ऐसे ऐसे बना सकते थे
फिर उसके बाद ये कौन सा कॉन्फ़िगरेशन है, क्या NH2 कॉन्फ़िगरेशन है, ये कौन सा है, NP3 कॉन्फ़िगरेशन है, और ये कौन है, NP6 कॉन्फ़िगरेशन है। अब क्या करेगा बोल,
सर जो आर्गन को पीछे लिखेंगे क्योंकि आर्गन सबसे छोटा
आर्गन को उठा के सबसे पीछे रख दिया, क्या ये जस्टिफाइड है? बता सबसे पीछे क्यों रखा? क्योंकि इसकी Electron Affinity,
और जीरो है, जीरो के बराबर है।
तो इसको पीछे कर दिया, ठीक है। फिर किसको ले जाऊँ?
सर मैग्नीशियम को।
मैग्नीशियम को इसके थोड़ा आगे, वैसे इसको भी पीछे। अरे हाँ या ना?
सर
अब क्या करूँ?
Yes sir.
अब तो फिर अब फिर इसको ऑर्डर है सर, ऑर्डर लिख दो सर, एनी एनी सबसे पीछे आ जाएगा।
क्या बेटा वापस क्या बोला, वापस बोल।
तो पहले आर्गन को सबसे छोटा लिखो, फिर आर्गन को सबसे सबसे छोटा
बस आन, मतलब ये पीछे लाने वाला काम खत्म या अभी भी कुछ करना है और बाकी है?
फास्फोरस।
सर
ऑर्डर लिखना खत्म हो गया क्या गुरशब्द?
इस तरह से आप ऑर्डर सही से लिखेंगे, पहले आर सबसे पीछे आर्गन लिखेंगे, फिर हम
अरे यार अभी कुछ और भी बाकी दिख रहा है क्या बोर्ड पर? कुछ और आगे पीछे जाएगा कुछ?
नहीं सर।
नहीं जाएगा। चलो वरदायिनी तुम बताओ क्या करूँ?
सर सोडियम को एल्यूमिनियम के आगे रख दो।
फास्फोरस को कुछ नहीं करें,
नहीं सर।
करेंगे ना, NP3 है तो वैल्यू कम होगी, पीछे चला जाएगा, एक कदम तो जाएगा पीछे।
एन पी थ्री मतलब वैल्यू कम हो जाएगी।
अगर नाइट्रोजन होता तो जीरो हो जाती तो पीछे चला जाता,
यस सर।
पर NP3 है तो मैंने कहा था ना या तो लेस होगी या
यस सर, तो एक पीछे चला जाएगा।
एन पी थ्री तो
जीरो हो जाएगी, तो जीरो वालों को तो जीरो कर दिया, लेकिन NP3 है तो लेस तो करोगे नहीं करोगे?
सर
बोलो वरदायिनी।
यस सर, करेंगे, एक पीछे चला जाएगा।
तो फास्फोरस को सिलिकॉन से पीछे कर दिया, एक कदम पीछे आ गया। अब क्या बता रही थी वो वापस बता।
सोडियम को एल्यूमिनियम के आगे कर देंगे।
सोडियम को उठाकर किसके आगे कर दूँ?
एल्यूमिनियम के।
सोडियम को उठाकर एल्यूमिनियम के आगे कर दिया, ठीक है। अब फाइनल ऑर्डर बोलो, क्या ऑर्डर लिखें बताओ। White pen yellow pen, white pen yellow pen. तो सबसे पहले किसको लिखूं?
आगे।
ये
आर्गन। आर्गन से आगे किसको लिखूं?
Sir
Magnesium.
मैग्नीशियम। बस गाड़ी यहीं बंद हो गई। इन दोनों की Electron Affinity क्या है?
Zero.
Zero.
जीरो। और इन सबकी electron gain enthalpy क्या है?
Positive.
Positive.
पॉजिटिव। आगे चलूं, अब क्या येलो पेन ले लूं?
Yes sir.
Yes sir.
क्यों ले लूं? क्योंकि अब जितने भी हम लिखने वाले हैं उन सब में क्या है? Electron Affinity जीरो नहीं है, कुछ तो प्यार है उनको। अब किसको लिखूं बोलो जल्दी से?
Aluminium.
एल्यूमिनियम। फिर किसको लिखूं?
Sodium.
सोडियम। फिर किसको लिखूं?
Phosphorus.
फॉस्फोरस। फिर किसको लिखूं?
Silicon.
फिर किसको लिखूं?
Sulphur. Chlorine.
फिर किसको लिखूं?
Sorry.
Chlorine.
अब आप इमेजिन करो ये ऑर्डर भी कोई रेगुलर ऑर्डर नहीं है, कितना भयंकर रैंडम ऑर्डर है, और इवन सेकंड पीरियड से भी मैच नहीं कर रहा। सेकंड पीरियड में कुछ कुछ का हो रहा था, इसमें कुछ और हो रहा है। अरे हाँ या ना?
Yes sir.
Yes sir.
इन सभी की Electron Affinity जो है वो जीरो नहीं है, इनकी electron gain enthalpy नेगेटिव है। क्या ये बात समझ में आ गई या नहीं आ गई?
Yes sir.
मैं फिर से इस बात को दिख रहा हूं कि this is the order of electron affinity, not electron gain enthalpy. क्योंकि अगर electron gain enthalpy का ऑर्डर है तो these are the positive terms, these are the negative terms, order तो गड़बड़ हो जाएगा ना।
Yes sir, electron affinity का ऑर्डर है।
हाँ, ये जरूर कह सकते हैं कि this is the order of electron gain enthalpy also. क्यों कह सकते हैं? क्योंकि ये सब एनर्जी रिलीज है, नेगेटिव साइन को मत लो। ये भी एनर्जी रिलीज कर रहा है 100, तो ये 100 से ज्यादा रिलीज कर रहा है, 100 से और ज्यादा रिलीज कर रहा है, और ज्यादा रिलीज कर रहा है, तभी तो ये ऑर्डर आया है। ये सब एनर्जी रिलीज ही तो कर रहे हैं। तो this is the order of electron gain enthalpy also. Electron affinity का भी ऑर्डर है, electron gain enthalpy का भी ऑर्डर है। साइन को नहीं लिया मैंने, सिर्फ, अ, वैल्यूज को लिया।
सर तो हमें जब ऑर्डर लिखना होता है electron gain enthalpy का तो साइन को नहीं लेना होता।
नहीं नहीं, ये सब क्वेश्चन की लैंग्वेज पे डिपेंड करता है। In general electron gain enthalpy का ऑर्डर लिखना होता है तब साइन को नहीं लेना होता है,
Okay sir.
ठीक है? क्योंकि ऑर्डर का मतलब है वो ही बता रहा है कि किसने एनर्जी रिलीज ज्यादा करी, वो खुद कह रहा है कि रिलीज ज्यादा करी, तो ज्यादा करी तो रिलीज करी, वो खुद ही कह रहा है, तो रिलीज करी तो इसका मतलब सब उससे बताओ, इसने भी खर्चा किया, इसने भी खर्चा किया, इसने भी रिलीज करी, इसने भी रिलीज करी, किसने ज्यादा रिलीज करी, तो हम सिर्फ वैल्यू बताते हैं। रिलीज कर रहे हैं तो हम ऑलरेडी जान रहे हैं ना इस बात। बोर्ड पर ये वाला ऑर्डर वही है जो मैंने क्लास में सिखा रखा है, मैंने अभी आपको एक्सप्लेन कर दिया। इसी तरह से ये भी थर्ड पीरियड का ऑर्डर है, अभी मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया। Is that clear with everybody और नॉट?
Yes sir, clear.
अब हम जो बात करने जा रहे हैं वो एक बहुत ही, अ, इंपॉर्टेंट पार्ट है, that is relation between ionization energy and electron affinity. मैं यहां पर आपको वो चीज समझाने की कोशिश करता हूं। दुनिया में एक चीज क्लियर है और वो क्या है कि एनर्जी can not be created nor be destroyed. क्या ये बात सबको परफेक्टली याद है या नहीं? एनर्जी ना तो क्रिएट की जा सकती ना डिस्ट्रॉय की जा सकती।
Yes sir.
ये जो पेन है, इस पेन को ये जमीन पे पड़ा था, मैं इसको उठा के ऊपर लाया, क्या मैंने एनर्जी दी तब ये ऊपर आया?
Yes sir.
लेट से मैंने 100 एनर्जी दे दी और मैंने इसको अब छोड़ दिया, क्या ये वापस जमीन पे पहुंच गया तो बताओ 100 एनर्जी रिलीज होगी या कुछ और ज्यादा या कम?
सौ ही रिलीज होगी।
Energy can neither be created nor be destroyed. अगर कोई प्रोसेस को आगे की तरफ करते हैं और उसी प्रोसेस को पीछे की तरफ ले जाते हैं, एनर्जी इन्वॉल्वमेंट एग्जैक्ट सेम होता है। This is the science.
Yes sir.
Clear है? अब इस चीज को थोड़ा सा समझने की कोशिश करना। मैंने क्या बोला? मैंने आपको ये बोला कि एक ए एटम है, उससे हमने बनाया ए पॉजिटिव और इलेक्ट्रॉन, हाँ या ना? हमने इसमें से इलेक्ट्रॉन को हटा दिया, तो क्या ये ionization energy कहलाएगी?
Yes sir.
क्या ये ionization energy पॉजिटिव होगी? क्योंकि एनर्जी देकर तभी तो इलेक्ट्रॉन निकलेगा, हाँ या ना?
Yes sir.
मान लेते हैं हमने 100 एनर्जी दी, कितनी एनर्जी दी? 100 एनर्जी दी इस इलेक्ट्रॉन को निकालने के लिए। मैंने एक ए एटम लिया, इलेक्ट्रॉन बन, आ, उसको गेन कराया, क्या electron gain enthalpy होगी, नेगेटिव एनर्जी रिलीज होगी?
Yes sir.
अगर ये ionization energy की वैल्यू 100 है तो बताओ ये electron gain enthalpy की वैल्यू कितनी होगी?
सौ ही होगी।
वरदायिनी, टेक अ ब्रेक, ध्यान से सोचो, लंबी सांस लो, रिलैक्स होके बैठो और फिर सोच के मुझे बताओ।
बोलो।
सर सोच रही हूँ।
चलो मैं बताता हूं, ध्यान से देखो, क्या ये प्रोसेस उल्टे हैं? Answer is no. ए ने इलेक्ट्रॉन लूज किया और ए ने इलेक्ट्रॉन गेन किया, ये दो प्रोसेस उल्टे नहीं है, ये तो अपोजिट डायरेक्शन के हैं। हम कहना चाह रहे हैं कि अगर ए पॉजिटिव से वापस ए बनाओगे तो यहां पर वैल्यू जो electron gain enthalpy की होगी वो सौ ही होगी। This is actually to and fro, आगे और पीछे। जो तुम बात कर रहे हो वो तो ए से इधर जाने की और ए से इधर जाने की बात कर रहे हो। ये प्रोसेस ही अलग है, ये प्रोसेस ही अलग है। यहां पर जब हम इलेक्ट्रॉन दे रहे हैं तो सराउंडिंग से इलेक्ट्रॉन दे रहे हैं, यहां से इलेक्ट्रॉन निकाल रहे हैं तो इसका खुद का इलेक्ट्रॉन निकाल रहे हैं। दोनों में डिफरेंस क्लियर हो रहा वरदायिनी? बोलो बेटा गुरशब्द,
Yes sir.
सर यानी कि अब अगर हम ए प्लस पॉजिटिव से ए तक जा रहे हैं तो, तो electron gain enthalpy सौ ही रहेगी, इलेक्ट्रॉन दे रहे तो।
वापस से समझो, ये जो ionization energy है ये एक ही है, और ये जो electron gain enthalpy है ये ए पॉजिटिव की है।
यस सर, आ रहा है समझ।
नहीं समझ में आई बात?
सर आ रही है, वो दो अलग प्रोसेस हैं पूरे।
ए एटम है उसमें से इलेक्ट्रॉन निकाला, ए पॉजिटिव बनाया, ए एटम है उसमें इलेक्ट्रॉन जोड़ा, ए नेगेटिव बनाया। ये प्रोसेस और ये प्रोसेस दो अलग-अलग प्रोसेस हैं, अलग-अलग डायरेक्शन में ये इक्वल नहीं होंगे।
इक्वल क्या होंगे वो देखो, इक्वल होंगे जब आप M से M पॉजिटिव बनाओगे इलेक्ट्रॉन निकाल के और M पॉजिटिव को वापस इलेक्ट्रॉन दोगे और M बनाओगे, तब ये वाली वैल्यू और ये वाली वैल्यू इक्वल होगी। This is known as to and fro. This is not to and fro, this is something else, this is something else. ये दो अलग-अलग डायरेक्शन में जा रहा है, these are opposites and this is to and fro. ये आ रहा है और जा रहा है ऐसे करके। उल्टा भी सोच सकते हैं, X को हमने इलेक्ट्रॉन दिया, X नेगेटिव बनाया, एनर्जी रिलीज हुई, तो X नेगेटिव में से वापस इलेक्ट्रॉन निकालकर X बनाने में एनर्जी देनी पड़ेगी। Energy can neither be created nor be destroyed.
Yes sir. Energy can reduce it now.
क्या ये पॉइंट नंबर वन और पॉइंट नंबर टू दोनों समझ में आ रहे हैं नहीं आ रहे हैं? दो अलग-अलग पॉइंट्स हैं ये। पॉइंट नंबर वन ये कहता है कि ए एटम में से इलेक्ट्रॉन निकालो और ए एटम को इलेक्ट्रॉन दो, ये दो अलग-अलग प्रोसेस हैं। इन दोनों का एक दूसरे से कोई रिलेशन नहीं है। कौन एक दूसरे के बराबर थोड़ी हो सकते हैं यार। मैं किसी बाहर के इलेक्ट्रॉन को अट्रैक्ट कर रहा हूं और मैं अपने इलेक्ट्रॉन को जाने से रोक रहा हूं, ये दो अलग-अलग बातें हैं ना।
Yes sir.
तो दिस इज अपोजिट प्रोसेसेस, इनका कोई रिलेशन नहीं है। हाँ, एक चीज जरूर हम कह सकते हैं कि एक एटम को, एक एटम को खुद के इलेक्ट्रॉन से प्यार और बाहर से जो इलेक्ट्रॉन जा रहा है उससे प्यार, क्या बता सकते हो कौन ज्यादा होगा?
खुद के इलेक्ट्रॉन से।
खुद।
तो सोचो ionization energy की वैल्यू जो होगी, खुद के इलेक्ट्रॉन को पकड़ के रखने की जो ताकत होगी वो ज्यादा होगी। तो ionization energy ज्यादा होती है उसी एटम की Electron Affinity से, हाँ या ना, electron gain enthalpy से।
Yes sir.
ये बात समझ में आई या नहीं आई?
आई सर।
ठीक। दूसरी चीज कि अगर एक एटम ने इलेक्ट्रॉन लूज कर दिया, एम पॉजिटिव बना दिया, ये इलेक्ट्रॉन आ गया बाहर, ये मेरे हाथ में इलेक्ट्रॉन है, एनर्जी मुझे देनी पड़ गई थी सौ, मैं वापस दूँगा, ले तेरा इलेक्ट्रॉन। जैसे ही मैंने उसको इलेक्ट्रॉन दिया, उसने वापस एम बना लिया, तो एनर्जी वापस सौ निकल जाएगी, जो मैंने खर्चा करी थी वापस मेरे को मिल जाएगी, हाँ या ना।
Yes sir.
इधर देखें, यहाँ पर एक्स है, एक्स में से मैंने इलेक्ट्रॉन निकाला, निकाला इलेक्ट्रॉन, नहीं यहाँ तो डाला है, प्लस के इलेक्ट्रॉन मैंने डाला, ये खुश हुआ, एनर्जी रिलीज करी, कितनी एनर्जी रिलीज करी, सौ। अगर मैं वही एनर्जी इसको वापस दे दूँगा तो इसको इलेक्ट्रॉन छोड़ना पड़ जाएगा, जो इसने पकड़ के रखा रखा है, मैंने एनर्जी देते ही निकाल दिया इसने वापस बाहर। तो these two things are equal, these two things are equal, this is to and fro, to and fro, but this is not equal, ये दोनों इक्वल नहीं है। क्या बताओ मेरी बात समझ में आ रही है या नहीं आ रही है?
Yes sir, आ रही है।
आ रही है।
एक और चीज, X ने जब X माइनस बनाया तो electron gain enthalpy पॉजिटिव भी हो सकती है और नेगेटिव भी हो सकती है, शब्दों में बोलते हैं इसको। जब X ने X माइनस बनाया तो एनर्जी रिलीज हुई, क्योंकि इसको इलेक्ट्रॉन से प्यार था, नेगेटिव है, प्यार था तो एनर्जी रिलीज हुई। अगर मैं वापस वो एनर्जी दे दूँगा, वापस वो एनर्जी दे दूँगा तो क्या इलेक्ट्रॉन छोड़ देगा? तो एनर्जी दे दूँगा तो ये पॉजिटिव होगी।
एनर्जी देने को पॉजिटिव हो जाए, प्यार नहीं होगा।
डन। उल्टा करते हैं, इसको इलेक्ट्रॉन से प्यार नहीं था, ये एक एटम है, इसको इलेक्ट्रॉन से प्यार नहीं था, मैंने इसको जबरदस्ती इलेक्ट्रॉन दिया तो मैंने खर्चा किया एनर्जी का, मैंने 100 एनर्जी लगा के, जैसे कोई स्प्रिंग है मैंने दबा दिया, जबरदस्ती इलेक्ट्रॉन डाल दिया, डाल दिया, एक्स माइनस बन गया, तो पॉजिटिव होगी ना, खर्चा किया अपन ने। तो सोचो जैसे ही वो स्प्रिंग छूटेगी, जैसे ही वो इलेक्ट्रॉन वापस निकलेगा तो रिलैक्स हो जाएगा, एनर्जी रिलीज हो जाएगी। तो सोचो इलेक्ट्रॉन निकल भी रहा है और एनर्जी रिलीज भी हो रही है, दिस इज नेगेटिव टर्म। क्या ये बात समझ में आ रही है या नहीं आ रही है?
यस सर, आ रही है।
Energy can neither be created nor be destroyed, यही बात मैंने अभी आपको यहाँ समझाई थी। एंड द पॉइंट इज, ये दो अलग-अलग पॉइंट्स हैं, ये वाला और ये वाला। दिस इज समथिंग जो कि टू एंड फ्रो होता है, टू एंड फ्रो होता है, energy can neither be created nor be destroyed. लेकिन जबकि पहला वाला पॉइंट इज समथिंग एल्स, वो अपोजिटनेस को बता रहा है। ए से ए पॉजिटिव बनना और ए से ए नेगेटिव बनना, ये दो अलग-अलग प्रोसेसेस हैं। इन दोनों में आपस में कोई रिलेशन नहीं है कि इसकी वैल्यू और इसकी वैल्यू बराबर होगी या नहीं होगी, ऐसा कोई बात नहीं है। लेकिन हाँ, ये जरूर है कि ionization energy की वैल्यू electron gain enthalpy से ज्यादा होगी पर्टिकुलर एटम की। क्यों? ionization energy का मतलब खुद के इलेक्ट्रॉन से प्यार, Electron Affinity या electron gain enthalpy का मतलब बाहर के इलेक्ट्रॉन से प्यार। ऑफ कोर्स खुद के इलेक्ट्रॉन से सबको प्यार ज्यादा ही होता है। समझ में अभी भी आया या नहीं आया?
यस सर, आ गया।
ठीक है, अब आएगा इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी। नेक्स्ट टर्न पे अपन इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी पढ़ेंगे, चैप्टर खत्म हो जाएगा और, अ, इसकी कुछ छोटी-छोटी सी एप्लीकेशन है वो हम पढ़ लेंगे। फिर हमारा नया chapter that is, uh, Chemical Bonding start करेंगे। यहाँ तक तो समझा है, समझ में आ गया या नहीं आ गया?
तो यानी कि अगर जैसे कि इलेक्ट्रॉन जिसका electron gain enthalpy ज़्यादा होगा उसको इलेक्ट्रॉन से नेगेटिव होगा तो इलेक्ट्रॉन से ज़्यादा प्यार होगा।
क्या बोल रहा है?
आप ये कहना चाहते
अगर किसी एटम की electron gain enthalpy ज्यादा हो, आगे,
तो इलेक्ट्रॉन से ज़्यादा उसकी Electron Affinity ज़्यादा होगी।
हाँ यही तो समझा अपन ने, अगर इलेक्ट्रॉन गेन करेगा, एनर्जी रिलीज ज्यादा करेगा, खुश होगा, तो इसका मतलब क्या निकला? उसकी Electron Affinity ज्यादा थी, उसको प्यार ज्यादा था।
समझ।
ठीक है,
Sir.
ओके। यहाँ तक अगर मुझे लगता है तुम सभी बच्चों को यहाँ तक क्लियर हो गया है तो इसके नेक्स्ट टर्न पे आगे का टॉपिक पढ़ेंगे। नेक्स्ट वीक के अंदर आपको टाइम टेबल, अ, मिल गया होगा या मिल जाएगा, देख लेना। ऑर्गेनिक भी केमिस-, ऑर्गेनिक chemistry भी, अ, जो है वो पार्ट स्टार्ट कर रहे हैं। अ, शुरू में मंडे ट्यूसडे वेडनेसडे, अ, वही मेरी वाली इनऑर्गेनिक क्लास चलेगी। टाइमिंग थोड़े से चेंज है, वहाँ नीचे टाइमिंग भी देख लेना। और उसके बाद थर्सडे फ्राइडे सैटरडे उसमें, अ, ऑर्गेनिक की क्लास होगी, उसके भी टाइमिंग देख लेना। वहाँ पे सब जगह, अ, नाम के नीचे टाइम लिखे हुए हैं, क्योंकि, अ, बच्चे के एग्जाम है शायद गुरशब्द के स्कूल में, तो उसके कारण हमने थोड़ा सा टाइम दो तीन दिन का चेंज किया है, बाकी टाइम सुबह का ही है। क्या बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही है?
Yes sir.
Yes sir.
ठीक है, तो मिलते हैं नेक्स्ट टाइम पे, आगे का टॉपिक पढ़ेंगे। ठीक है, थैंक यू बेटा।
Thank you sir.
Thank you.